नमस्कार मैडम किरण जी, नमस्ते। <laughs> मैम, मैं, मैं उम्मीद नहीं था कि आप यहाँ पर होंगी। इस समय आपको देखकर थोड़ा हौसला बुलंद हो रहा है <laughs> क्योंकि आप किरण जी, आप तो मुझे अप, अपने कैरियर की शुरुआत से ही आज तक देखते आ रहे हैं, कितने उत्थान पतन के बीच में ज़िंदगी हमारी आगे बढ़ा है और आप उसके चश्मदीद गवाह रही हैं। तो इसलिए आज मैं आपको यहाँ पर देखकर आनंदित हो रहा हूँ, ताकि आप भी, क्योंकि जो मेरी जो पड़ाव है जीवन का, उसमें आपका भी एक अहम हिस्सा है। तो इसके ऊपर आज चर्चा करेंगे। राहुल जी नमस्कार, you are visible, thank you Natrang. Suresh Kumar welcome sir, welcome, thank you. Sultanpuri Sudesh, oh thank you, thank you. Yasin yeah thank you. Vishal Raina ji नमस्कार, नमस्कार। Thanks for your appreciation. और नटरंग नहीं, जो अच्छा काम कर रहे हैं हिंदुस्तान के, यहाँ से बात शुरू कर सकते हैं। हिंदुस्तान के जो सक्रिय रंगकर्मी, जो जो रंगमंडल या रंगमंच जो आज हमारे सामने मौजूद है, तो उनमें से कुछ, मतलब हालांकि there are so many theatre groups जो कि पिछले पचास साल में इतना डेवलप जो हुआ है वो, वो एक्चुअली सराहनीय है। इतने सारे theatre organisation, theatre group, theatre लोग, इतने तादाद में लोग काम कर रहे हैं और सीरियस थिएटर वर्क कर रहे हैं। इसके लिए हम really we are very lucky. But उसमें से कुछ लोग जो रंगमंच को सचमुच आगे बढ़ाने में न, सिर्फ सिर्फ डायरेक्शन या एक्टिंग या प्रोडक्ट इसमें नहीं, मतलब पृष्ठपोषकता, एक पैट्रोनाइजेशन जिस तरीके से होता है, उसमें नटरंग का स्थान बहुत सर्वोच्चम है। बलवंत जी की इसमें देख रेख में यह संस्था आगे बढ़ा है। हम तो इसको शुरू से बाबा जीतो से हम देखते आ रहे हैं। मेरे ख्याल से इन एटी एट, एटी एट में ये प्रस्तुति हमने दिल्ली में देखने का सौभाग्य मिला था। अभिलाष निजावनो, Abhishek, thank you, thank you Abhishek, how are you? Just hearing your voice take me back to our London days. We spent together, yes. <laughs> We spent uh, almost three months uh, in London together. Uh, thank you, uh, uh, Nijaban. Thank you for your uh, remembrance. Uh, मुझे याद दिलाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। सो, क्या बात करें, मतलब सब कुछ सबको मालूम है। Everybody knows everyone in this, because the theatre world is a very small world. बहुत छोटा सा दुनिया है और हमारी, हम एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। काम से कम से कम पर्सनल लाइफ के बारे में भले ही हम इतना एक दूसरे को ना जान पाए हैं, मौका नहीं मिला है, पर काम की जब हम नाटक देखते हैं, करते हैं या उसके बारे में पढ़ते हैं, जानते हैं, जागरूक हैं, तो we we are very much aware of each other. कौन कहाँ किस तरीके से काम कर रहा है। हिंदुस्तान में जितने रीजनल प्रांतीय प्रांतीय भाषा में नाटक हो रहा है, ऑलमोस्ट Personally I I attach to them सबके साथ मेरी एक सहृदयतापूर्ण एक अच्छा अमिकेबल रिलेशनशिप है। घूम घूम कर एक घुमक्कड़ी रंगमंच करने का मतलब हमें सौभाग्य भी प्राप्त हुआ है, भले ही वो बहुत कटु कटुपूर्ण या बहुत दुखदाई समय रहा है जीवन में, कोई बीस पैंतीस तीस साल के आसपास। बट उस दरमियान जो घूम कर काम करना और अलग अलग तरीके के लोगों का साथ मिलकर काम करना, सबके काम को देखना और उसमें एक अपने अनुभूति का को मज़बूत करने का जो जो मुझे अवसर मिला है भारतीय रंगमंच में, तो उसके लिए मैं सच में धन्यवाद देता हूँ, ईश्वर को भी धन्यवाद देता हूँ और सारे रंगकर्मी दोस्त लोगों को, मित्र लोगों को मतलब उसके लिए मैं धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि आपकी सदिच्छा, आशीर्वाद जो आपको विशेष की वजह से जो भी जीवन में कर पाया मैं थोड़ा बहुत कर करने की प्रयास किया है। सो मैं welcome sir to Natrang page Anil Tikku साहब, thank you. सो मैं अभी करीब आधा घंटा चालीस मिनट करीब मैं थोड़ा बात करूँगा और उसके बाद हम सारे जितने सारे प्रश्न होगा उस सब के जवाब देने, क्वेश्चन आंसर देने की कोशिश करूँगा। इन्होंने टॉपिक बड़ा भयंकर दिया है कि your vision in theatre, ये अपने आप में बहुत विशाल है। दृष्टि के बारे में बात करें तो अब मेरी जो रंगकर्म की जो प्रक्रियाएँ रही है और पिछले पैंतीस चालीस साल ऑलमोस्ट, अगर हम राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय से पास आउट करने से ही काउंट करते हैं तो सैंतीस अड़तीस साल हो चुका है, और अगर उसको मिला दें तो फोर्टी इयर्स क्रॉस कर चुके हैं प्रोफेशनल थिएटर फील्ड में। उसकी पहले भी दस बारह साल पंद्रह साल काम रंगमंच में, स्कूल लाइफ में, कॉलेज लाइफ में करते रहे हैं। तो इन टोटलिटी में करने का साथ साथ हमें एक अनुभूति जो प्राप्त हुआ है, जो एक दृष्टि जो ढूँढने की कोशिश रहा है एक, क्योंकि रंगमंच तो हमेशा एक डिस्कवरी है, it is a self discovery. आप अपने को उसके अंदर तलाशते हो, आपके अंदर में क्या है, ये how much you you know and how you want to know, सब कुछ इसी के अंदर में है। इस पूरी संसार आपके अंदर ही में ही समा होता है। आप दुनिया में जब काम करते हैं, धीरे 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 आपका अंदर एक अनुभूति जमता जाता है, वो आपका अपना होता है, वो आपकी एक्सपीरियंस और आपको मार्ग दिखाता है आगे चल के। तो उसी तरीके से अगर देखा जाए ये तीस चालीस साल के जीवन में कई पड़ाव आए हैं, कई कई बार ऊपर ऊपर जाना, नीचे आना, उतार चढ़ाव, ऊंचे नीचे, जैसे सांप सीढ़ी वाली बात होती है, चढ़ता गिरता पड़ता आगे बढ़ता हुआ इंसान एक मुकाम तक पहुंचने का कोशिश में लगा रहता है। हालांकि कोई भी सत मतलब उस शिखर तक नहीं पहुंच पाता, क्योंकि जहां तक आप जाते हैं वो लगता है कि और आगे कुछ और है।
तो जो अभी दिखाई पड़ता है वहाँ तक जब हम पहुँच जाते हैं तो लगता है कि इस, उसके आगे कुछ और है। वो और होने के चक्कर में हम अपने आप को टटोलते रहते हैं, तलाशते रहते हैं और वो कभी कंप्लीट नहीं होता, जीवन समाप्त हो जाता है। तो वो एक पड़ाव है। इसलिए बादल दा की बात मुझे हमेशा याद आता है, तीर्थ नहीं केवल यात्रा, लक्ष्य नहीं केवल पथ, इसी तीर्थ पथ पर चलना, इसी तीर्थ पथ पर चलना, लक्ष्य यही, गंतव्य यही है। That is the destination. Satish ji sir नमस्कार, सतीश आनंद जी नमस्कार। आ, आप आए हैं, मैं बहुत, आप यहाँ पर मौजूद हैं, मैं बहुत आनंद महसूस कर रहा हूँ क्योंकि मेरा जीवन में कई पड़ाव आपके साथ गुजरा है, तो मैं भूल नहीं सकता। पंछी ऐसे आते हैं नाटक आपका साथ मैंने बिहार में किया था शायद, आ, मुझे याद आ रहा है, आ, उसका डिज़ाइन मैंने किया था, आपके साथ काम करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। और बाद में भी जब हम दिल्ली में थे और जब जब दिल्ली में हम मिलते हैं, हम बहुत घनिष्ठता के साथ बात करते हैं, तो ये जो रंग बिरादरी वाली बात है कि एक पैटर्निटी है, भातृत्व, भातृत्व, एक, एक ब्रदरहुड, एक दूसरे का साथ, मतलब ना जानते हुए भी हम अगर रंगकर्म कोई करता है तो हमें लगता है कि अपना, अपना आदमी है। ये जो, जो सुख का अनुभूति जो रंगमंच ने हमें दिया है, शायद ये, यही उसकी पूंजी जब हम लेकर इस दुनिया से जाएंगे, यही हमारा साथ ही जाएगा। तो मैं बात कर रहा था कि जीवन की जो पड़ाव में मेरी लाइफ की जो जर्नी रही है वो मेरी दृष्टि इसी का साथ ही जुड़ा हुआ है। मैं इसको अलग नहीं कर पाऊंगा कि आप अगर बोलेंगे कि आप बिल्कुल इसको थियराइज करने की कोशिश करें कि आपकी विजन एग्जैक्टली है क्या, वो मेरी, मेरी यात्रा ही मेरी दृष्टि है। उसी के अंदर जो भी देखा उसके आसपास आ, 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 मैं जितने सारी चीज़ें, Subodh, thank you Subodh, you are here, great. So मेरी जो, जो जीवन की जो या, यात्रा रही है, मैं, तो वो थोड़े टेढ़े मेढ़े रास्ता से गुजरा है, गुजरता है। आज उसके ऊपर बात करेंगे। फाइनली पिछले अगर आप इसको एकेडमिकली देखा जाए, मैं जब से हैदराबाद यूनिवर्सिटी में यहाँ पर ज्वाइन किया 2007 के बाद, मेरी रंग, रंग दृष्टि थोड़ी बदलने की बदली है। इसके पीछे कई कारण है। उसके पीछे सबसे बड़ा कारण ये है कि हम जब, जब तक हम दिल्ली में फ्रीलांसिंग करते थे या दिल्ली रंगमंच में या फिर घूम घूम कर वर्कशॉप्स वगैरह में काम करते थे, तब एक सिस्टमेटिक एजुकेशन की बात जहाँ तक आता है, एक क्रमान्वय में पढ़, जो एजुकेशन को या जो भी आपने जो, जो ग्रहण किया है उसको सिस्टमेटाइज करने में वो हमको शायद हम कर नहीं पाए थे। तो यहाँ आने के बाद मैं अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट करने की कोशिश किया, अपने आप को ढूंढने की कोशिश किया, कितने लोगों के साथ काम किया हूँ। अगर मैं पीछे मुड़ के देखता हूँ तो एक पूरा हिमालय पर्वत जैसा काम पीछे पड़ा हुआ है। सिर्फ मेरा नहीं, मेरे साथ जितने लोग काम किए कहीं ना कहीं मैं, मैं उसका हिस्सा हूँ। चाहे वो गिलोरी का एक मतलब वो राम के सेतुबंध में और थोड़ा सा रेत के कण की तरह भी मेरी कंट्रीब्यूशंस कहीं ना कहीं ऑलमोस्ट बहुत सारे लोगों का काम मैं जुड़ा हुआ है, क्योंकि मैं जिस तरीके से काम करता था, बैक स्टेज में काम करता था, तो लोग इनवाइट करते थे, बुला लेते थे, या हम किसी को मदद कर देते थे। इवन यहाँ तक भी मैं हबीब तनवीर के साथ भी काम किया, बीवी कारंत के साथ साथ काम किया, कावलम नारायण पाणिक्कर के साथ काम किया, बंसी जी के साथ काम किया, रतन थियम के साथ काम किया, अनुराधा कपूर, देवेंद्र अंकुर, रामगोपाल बजाज, रविंद्र दास, मतलब मैं प्रोफेसर मोहन महर्षि, मोहन आगासे, फिर मतलब इतने सारे नाम है कि इतने लोगों का साथ काम करने का जो अनुभूति प्राप्त हुआ है, शायद यही मेरी दृष्टि रहा है। तो आ, मैं ये दस साल के अंदर में कोशिश किया कि इस सारी दस पंद्रह साल हो गया, दो हज़ार सात आठ में, सात में मैं ज्वाइन किया था हैदराबाद में, तो ये तेरह साल का अंदर बारह तेरह साल में मैं अपने आप को जो टटोला पाया, देखा, समझा, तो मैंने उसको थोड़ा सा सिस्टमेटाइज करने की कोशिश किया। तो जिसकी वजह से मेरी जो पहले का काम था 2007 तक का जो काम था वो थोड़े अलग होने लगे और धीरे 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 वो भी एकदम से कोई झटका नहीं है, इसमें एक ब्लेंडिंग आपको मिलेगा, एक एक ब्लेंड हो जाता है चीज़ें। जिस तरीके से मैं पहले काम करता था और अभी कर रहा हूँ वो थोड़ा उसी का एक्सटेंशन है। पर हाँ, उसके अंदर में एक चीज़ जो मैं पिछले विगत दस साल में ढूँढने की कोशिश किया है, वो दृश्य को ढूँढने की कोशिश किया है। इसीलिए मैं एक खास किस्म का काम का पर्यायवाची पर्यायवाची या कह सकते हैं उसका डेफिनेशन बनने की कोशिश कर रहा हूँ, जिसको मैंने नाम दिया है, और बहुत कोई बहुत ये नाम नहीं, बहुत क्लीशे नाम है, बहुत परिचित नाम है, मैंने उसको विजुअल थिएटर कहा है। और मैं आज इसके ऊपर थोड़ा बात करूँगा, what is visual theatre and what is my perception behind that visual theatre. ऐसे देखा जाए तो थिएटर विजुअल्स के बिना असम असंभव है। थिएटर दो चीज़ों को लेकर बनती है, दृश्य और काव्य, जिसमें दृश्य और काव्यात्मक मतलब काव्य यानी कि आपका टेक्स्ट, आपका म्यूजिक, आपका संवाद, और उसके साथ साथ उसका पैरेलल में दूसरा जो आपका जो प्रेजेंस, मंच पर हमारी जो प्रेजेंस होती है, जिस चीज़ को हम फिजिकली आँखों के सामने देख पाते हैं और जो फिजिकली भी ना हो, दिखाई नहीं पड़ता है, पर हम उसको महसूस कर पाते हैं, हमारी मनश्चक्षु में, हमारी इंटरनल आई में हम वो हम उसको महसूस करते हैं। तो इस दोनों चीज़ों का जब समन्वय होता है, रंगमंच होता है। अब कुछ लोग मुझे कहते हैं कि विजुअल थिएटर फिर क्या है, उसमें कोई खास चीज़ क्या क्या हो गया, वो तो पहले जैसे थिएटर हर चीज़ में इवन नाट्यशास्त्र से लेकर के विजुअल थिएटर की बात होती है जिसमें दृश्य है। पर मैं यहीं पर कहता हूँ कि जिसमें जिसमें आप शब्द की अंदर के मेटाफर में भी आप विजुअल्स को ढूंढते हैं, सिर्फ शब्द आप बोलने से नहीं, उसके अंदर में भी दृश्य दिखाई पड़ता है। तो अगर आप म्यूजिकल ड्रामा करते हैं जिसमें उसमें भी तो टेक्स्ट होता है, अगर हम आप बात कर रहे हैं म्यूजिकल ड्रामा को, फॉर एग्जांपल करण जी करते थे, संजय करते हैं, म्यूजिकल थिएटर जिसमें संवाद होता है, दृश्य भी होता है और उसके साथ संगीत है, उसमें क्या है कि संगीत उसका ड्राइविंग फोर्स बनता है।
तो ऐसा नहीं कि संग, मतलब हर एक हर एक नाटक में संगीत होता है, क्योंकि संवाद संगीत के रूप में प्रकट होता है। पर उस तरीके के नाटक जैसे संजय उपाध्याय जी करते हैं या बाबा कारंत ने किया है, उस नाटक में संगीत उसका स्रोत बनता है, मूल स्रोत बनता है। कोई जरूरी नहीं है कि संगीत नाटक में आपको फिजिकली सुनाई पड़े, नॉट एट ऑल. आपको हो सकता है इसमें संगीत ना ही हो, फिर भी उसको हम ये कह सक कहेंगे कि ये ये संग, उस नाटक की संगीत जो है वो सतह के लेवल से नीचे चला जाता है और नाटक में संपूर्ण रूप में मौजूद है, तब वो, वो सुनाई नहीं पड़ता, वो अनहद नाद बनता है। वो हम म्यूजिकल ड्रामा, ये कारंत जी की थ्योरी है, बीवी कारंत की थ्योरी है। हमने उनके साथ इतने साल काम कर किए हैं, 20-22 साल लगातार कारंत के साथ काम करने के बाद संगीत, जबकि हम गा नहीं पाते, पर संगीत का समझ हमारे हमें ईश्वर की दया से, बाबा की दया से थोड़ा बहुत प्राप्त हुआ है। तो इवन जब करण जी आधे अधूरे नाटक के संगीत कर रहे थे, शायद बहुत कम लोगों को मालूम होगा, अलख नंदन का नाटक आधे अधूरे में बीवी कारंत ने म्यूजिक किया और वो सारे रिकॉर्डेड म्यूजिक था, लाइव म्यूजिक नहीं था। पर करण जी उसके लिए 8-10 गाने कंपोज किए थे। हारमोनियम अपने पास रखकर वो नाटक देख, रिहर्सल्स देखते थे। तो हम जब उनको, बच्चे थे, इतना ज्ञान नहीं था, तो करण जी को पूछ, बाबा को पूछते थे कि अब आप इस मैंने एक बार पूछा, हिमाकत किया था कि आप इसमें हारमोनियम क्या क्या, क्या जरूरत है, तो आप रिकॉर्डिंग पहले से बोल दिया था कि आप रिकॉर्डिंग म्यूजिक यूज करेंगे। तो करण जी मेरे ऊपर नाराज हो गए, गुस्सा खा गए, बोले कि कितना मालूम है तुझे थिएटर म्यूजिक के बारे में। वो जैसे वो बोलते हैं उस तरीके से बोला, तो मैंने कहा कि हमें मालूम नहीं है, पर आप बताइए तो मालूम थोड़ा बहुत पड़ेगा। बोले कि यहाँ से मुझे एनर्जी मिलती है। मतलब हारमोनियम के ऊपर हाथ रखते ही उस बंदे को, उस आदमी को एनर्जी मिलता है उस नाटक का संगीत को या नाटक के दृश्य को कल्पना करने में। तो that is something incredible, that is the music of a theatre which is created by a by a music director, by a musician like Karanth, like Sanjay Upadhyay. उसी की जस्ट उसी चीज को हम दूसरे परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखते हैं, जिस तरीके से रंगमंच का मैं काम करता हूं या कल्पना किया हूं, उसमें कोई जरूरी नहीं है कि दृश्य हो। शायद मेरा ज्यादातर नाटक में दृश्य नहीं होता है, मतलब हमारे पास इतने पैसे भी नहीं होते कि आपके साथ सामने वो हवेली खड़ा कर दे, वो महल खड़ा कर दे, वो मेरा उद्देश्य भी नहीं है, मुझे करना ही नहीं है इस तरीके से काम। पर मैं जो काम कर रहा हूं उस काम के अंदर में दृश्य जो है कूट कूट के भरा हुआ है, आंखों के सामने नहीं पड़, दिखाई पड़ता है, आंखों के पर्दे के पीछे दिखाई पड़ता है, आपके मन के अंदर में दृश्य उभरती है। तो ये जो जो उसकी जो मेरा जो ड्राइविंग फोर्स है, जो रंग कर्म करने का, ये जो एक, जो जो जिस तरीके से काम हम कर रहे हैं, उसका जो ड्राइविंग फोर्स है, वो है फॉर्म्स वो वो विजुअल्स है। वो विजुअल जो दिखाई पड़े, ना पड़े that is immaterial अब मंच पर आए, ना आए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और मैं उस, उसको अपनी मन के अंदर में, अगर जब तक वो चीज़ें नहीं आएगा, मेरी नाटक में नाटक कर ही नहीं सकता। शायद इसीलिए शायद मैं, मैं मेरे जैसे निर्देशक के लिए बड़ी समस्या हो जाता है जब हम रिहर्सल्स में जाते हैं। बहुत प्रॉब्लम होता है मेरे साथ। मैं बहुत दिन तक मैं बैठा रहता हूँ, शायद मेरे साथ जो लोग काम किए हैं उनको पता होगा कि हम एकदम से स्क्रिप्ट नहीं कर पाते, मैं रीडिंग नहीं कर पाता हूँ। मैं वो निर्देशक हूँ शायद जो बहुत कम रीडिंग करता है या एक या दो मंच पर बैठकर रीडिंग सेशन करते हैं, जबकि हम थ्योरी में बच्चों को पढ़ाते हैं कि कम से कम टेन डेज़ की रीडिंग सेशन होना चाहिए, टेन डेज़ एनालिसिस होनी चाहिए, टेन डेज़ ब्लॉकिंग फ़ेज़ होना चाहिए, टेन डेज़ जो है उसका पॉलिशिंग होनी चाहिए, और लास्ट टेन डेज़ तो टेन डेज़ तो उसकी बैक स्टेज ऑल एक्टिविटीज़ उसके साथ जुड़े, costume, lights, props and technical होके तो पचास दिन ऑलमोस्ट एक नाटक लेता है। इसलिए हम दो दो महीने six six week eight week का रिहर्सल्स होती है। ये तो फंडामेंटल्स है, ये already it is decided in books, उसका थिएटर डायरेक्शन की ये थ्योरी है। बट जब मैं एज एन इंडिविजुअल जब मैं काम शुरू करता हूँ, मैं इसको बिल्कुल फॉलो नहीं कर पाता और शायद मेरी फितरत में नहीं है उसको फॉलो करना। मैं शुरू के दिनों से एक स्पेस ढूँढने की कोशिश करता हूँ, एक स्पेस जहाँ पर मेरे एक्टर खड़े हो पाए। तो एक जगह जहाँ मतलब जिसको मैं इंप्रोवाइज कर सकूँ, जिसके साथ मैं खेल सकूँ, या वो वातावरण, वो एनवायरनमेंट जो मैं मेरी सपने में आता है। नाटक जब हम रीड करते हैं तो रीडिंग के साथ साथ एक पिक्चर दिमाग में चलता है और विजुअल्स जो दिमाग में आता है, हम चाहते हैं कि उसको how to channelize that on the stage floor. तो उसके लिए मुझे एक जगह की जरूरत होती है। और प्रोसीनियम थिएटर में काम करना हो तो इतना आसान नहीं है कि आप फर्स्ट डे में जाके कहीं से स्पेस मतलब आपको कमानी जैसा ऑडिटोरियम मिल जाए या श्रीराम सेंटर मिल जाए, इट्स इम्पॉसिबल. हमारे पास वो साधन नहीं है कि हम यूरोप अमेरिका में जैसे करते हैं, they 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 start their rehearsals on the on the space, exactly on the space where they they are going to perform the play. But in India, in, in India, like uh, India, we we do not have that much of sources. हमारे पास सोर्स नहीं है कि हम फर्स्ट डे में रंगमंच में काम मंच मंच पर जाकर उतार दें। तब हम मैं क्या करता हूं, मैं किसी भी रिहर्सल स्पेस में अपनी एनवायरनमेंट क्रिएट करने की कोशिश करता हूं। तो नाटक के अंदर में जो भी विजुअल्स मेरे दिमाग में आता है, मैं एक्टर्स के साथ उसको कम्युनिकेट कर, कर करने के बाद मैं एक्टर्स को फ्री छोड़ता हूं। You work on it, you improvise on it and And finally you reject my idea and create your own. जो मैंने जिसका, जिसको आधार बनाकर उन लोगों का साथ काम करने, करने के प्रयास शुरू किया, थ्रू द इम्प्रोवाइजेशन स्लोली चीजें बदलती है। और दैट वो जो बदलता है वो that moment is the moment of discovery. वो जो मैं सोच लिया वो तो ठीक है, बट जो रिहर्सल्स के दरमियान ऑन द स्पेस में सारी वो इम्प्रोवाइजेशन के साथ चीजों को लेकर काम करते हुए कला एक्टर जब उस चीज को जीने लगता है तो एक्टर फिर उसको आत्मसात करने लगता है, and that it becomes his own, it's not mine. तब क्या हुआ कि मैं एक्टर को ट्रांसमिट किया अपनी, अपने आइडियाज, कंसेप्ट, एंड एक्टर उसको चैनलाइज करता है और उसके, उसमें जो जो चीजें जरूरत पड़ती है, जैसे नाटक जब मैं स्टार्ट करता हूं तो नाटक की टेक्स्ट के साथ एक दूसरी टेक्स्ट मेरा चलता है, वो है मेरा विजुअल टेक्स्ट, जिसको आप, वो मैं सब टेक्स्ट के अंदर से निकलता हूं। मैंने उसका नाम दिया hidden text. I will talk about that what is hidden text. शब्द के अंतराल में, शब्द के अंतराल में जैसे भावनाएं छिपी है, सब टेक्स्ट छिपी हुई है, उसी तरह शब्द के अंतराल में इसके दृश्य भी छिपी हुई होती है। अगर हम थोड़ा सा इस चीज को समझने की कोशिश करें कि कोई, कोई भी वर्ड्स ले लीजिए, कोई भी एक टेक्स्ट ले लीजिए, और उसको जब हम पढ़ते रहे, पढ़ रहे हैं, अब उस रीडिंग के साथ साथ आप देखेंगे वो आपकी लाइफ के कई परतों के अंदर में है, आ, हमारे जीवन की एक्सपीरियंसेस होती है। तब हम अपनी जीवन की उस एक्सपीरियंसेस की एनवायरनमेंट, इसकी एम्बियंस को ढूंढ, जब ढूंढने की कोशिश करते हैं, तब वो शब्द आप ऐसा लगता है चटकता है। शब्द जब टेक्स्ट, राइटर का टेक्स्ट जब फटता है, जैसे फटी जमीन, जमीन जैसे चटकते हैं, उस तरीके से शब्द चटकने लगता है। और शब्द के अंदर में अगर हम झांकते हैं तो बहुत सारे पर्सनल एक्सपीरियंसेस उसके अंदर में हमें दिखाई पड़ती है। वो पर्सनल लाइफ की पर्सनल एक्सपीरियंसेस उसके अंदर में दिखाई पड़ता है। एंड हम एज ए डायरेक्टर, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अगर मैं विजुअल डायरेक्टर हूं जो दृश्य के साथ खेलता है, उस दृश्य का काव्यात्मक लयात्मक ढंग को मैं एक्टर को का साथ शेयर करने की कोशिश करता हूं, वो एक्सपीरियंसेस को। देन एक्टर उसको अपनी शरीर के माध्यम से, ऑब्जेक्ट के माध्यम से, सेट, सेट जो भी है, सेट, प्रॉप्स, मास्क, हमारे पास जो भी होती है चीजें, उस सब के सहारे उस चीजों को तलाशने की कोशिश करती है। तब क्या होता है, एक तो जो राइटर का टेक्स्ट हमारा साथ चलता है, उसके साथ एक पैरेलल टेक्स्ट जो प्लेराइट ने लिखा नहीं या ना कोई भी राइटर उसको लिख सकता है, वो एक दृश्य का उसकी शरीर के माध्यम से, उस, उसकी डिजाइन के माध्यम से, उसकी पूरी दृश्य के ध्वनियों के माध्यम से, वो सारी चीजें, वो एक दूसरी टेक्स्ट उसके साथ चल रहा है, उसको पैरेलल टेक्स्ट मैं कहता हूं। It's a parallel text, completely it is a text. इसका एक इसका इडियम है, इसके सिलेबल्स है, उसके लैंग्वेज है। अब वो लैंग्वेज देखने का लैंग्वेज है, it's a language of visuals, it's not a language of ओरल लैंग्वेज नहीं है कि आप उसको कान में सुन सकते हैं। हाँ, शब्द जैसे शब्द का ध्वनि सुनाई देता है, उस तरह विजुअल्स का भी ध्वनि होती है। वो तरंग आप तक पहुँचती है, वो वाइब्रेशंस, वो ध्वनि आप रिसीव करते हैं, not only through the eyes, सिर्फ आँखों में आप उसको रिसीव नहीं करते। It it touches your skin, it touches your mind, it touches your ear, it touches your brain. आप अपने आप में अगर ऐसी स्थिति है कि आप उसका सुगंध भी ले सकते हो, वो आप अपनी अनुभूति से उस सुगंध को ले सकते हो, आप अपनी अनुभूति से उस वो अनहद नाद को सुन सकते हो। जबकि ऐसे देखा जाए फिजिकलिटी में टेक्स्ट का या विजुअल्स का कोई शब्द नहीं होता, कोई ध्वनि नहीं होती, पर ध्वनि तरंग में होता है, वो आपके कान में गूंजता है। अगर आपने अप, अप, अपनी लाइफ का एक एक्सपीरियंस आप शेयर करता हूँ, एक मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, एक टेक्स्ट देता हूँ, एक आइडिया देता हूँ, आप इसको सोचिए। लाइफ में आपका साथ ऐसे बहुत घटना घटित होंगे जब आप अचानक मान लीजिए कोई आपका नाव में जा रहे हैं, मैं नाव इसलिए बोला क्योंकि नदी के किनारे रहने वाला आदमी हूँ, तो मेरे हर एक काम में ये आएगा ही, तरंग आएँगे, फ्लो आएगा, तो ये रिदम क्रिएट होगा, वेवी रिदम से मेरी हर चीज़ में मेरी मैं कर्व में, वेव में ज़्यादा काम करता, इसीलिए ज़्यादा वर्क मेरे ड्रीमी है। तो तब आप जब हम कोई एक इंसिडेंट, आप नाव में जा रहे हैं, इमेजिन कीजिए बाढ़ है भयंकर रूप में और नदी में पानी का प्रवाह बढ़ रहा है और नाव आपका डूबने की कगार में, एंड इमेजिन करो वो साउंड को, कैसे चीख रहे होंगे लोग उसके अंदर से कूदने के लिए, और कैसे नाव के अंदर में पानी घुस घुस रहा होगा और पानी का बहाव का वो थपेड़े का आवाज और उसके साथ आदमी की चीख, उस उस समय का अगर बारिश हो रहा होगा, अगर रेन चल रहा, हवा आता होगा, उसकी आवाज, कुल मिलाकर जो एक एनवायरनमेंट बनता है, वो दृश्य जो है, जो जो मैंने इस दृश्य बोला, it it's highly tense tenseful atmosphere. अगर मैं किसी नाटक में इस दृश्य को, भले ही मेरी मेरे नाटक में कोई सेट नहीं हो, कोई डिजाइन नहीं है, कोई नाव नहीं है, कोई नदी नहीं है, मेरे एक्टर अपनी शरीर के माध्यम से, अपनी स्पीच, अपनी वाणी के माध्यम से उस सीन अगर एनैक्ट कर रहा है, आपके कान में वो चीख गूंजेगा कि नहीं? अगर आप सेंसिबल ह्यूमन बीइंग है तो आपने ये दृश्य देखने के बाद आपके कान के अंदर में वो आज से मान लीजिए 20 साल पहले आपकी लाइफ में कोई घटना घटित हुआ है, वो एकदम आपकी फोर फ्रंट पे आ जाता है। And that that is the visuals. I am talking of that visuals which is created in the mind of the audience. दर्शक की धी में या बुद्धि में या उसकी मनस्चक्षु में उस दृश्य को देखने जो देख देखता है, उसका हम सिर्फ उसका पूरक बनते हैं, एक वाहक बन जाते हैं। We are actors are the mediums. My actors and myself are the mediums to transmit that energy, that uh, environment, that mood to through our performances to the audience. और ये इस दृश्य में इस तरीके से दिखाई दे कि इसमें शब्द से ज़्यादा इसका विजुअल्स पावरफुल हो, स्ट्रांग हो। इसको मैंने कहा विजुअल थिएटर। ये विजुअल थिएटर, इसके साथ और भी बहुत इसका हमने एलिमेंट्स बहुत जगह से लिए हैं। Not only it is borrowed from West. मैं वेस्ट को हजम किया हूँ काफ़ी हद तक, पढ़ने के बाद मैं कहीं उसको नकारता भी हूँ क्योंकि उसमें फ्लेक्सिबिलिटी की कमी है। एक मिनट, क्योंकि मैं थोड़ा सा गर्मी होना, फ़ैन ऑन करके आता हूँ। Okay, so hello, audible? Uh, Thanks everyone for joining us. Surya sir नमस्कार। uh, सूर्यमोहन जी uh, बोलने की विजुअल थिएटर क्रिएट हो रहा है, अपना रचना प्रक्रिया के बारे में इतनी स्पष्टता कम देखी। Thank you sir, thank you. ये, ये आप, आप खुद जानते हैं, आपका साथ में काम किया हूँ। मेरी सौभाग्य रहा है कि मैं सूर्यमोहन जी के साथ उनके निपा रंगमंडली का साथ मैं और एक महान एक्टर, महान, सच में महान एक्टर अब जुगल किशोर जी को लेकर हमने एक नाटक बनाया था। आज उनका याद आ रहा है क्योंकि वो ऐसे कलाकार मिलना मुश्किल है, ऐसे एक्टर्स, क्या पोटेंशियल था उस एक्टर के। उन्होंने हालाँकि जबकि उन्होंने उनके साथ भी बड़ी समस्या हुई है मेरे साथ काम करने, बहुत बहुत प्रॉब्लम हुआ और ऐसे अटूट रिश्ता बना कि जिंदगी भर नहीं टूटे, उनके जाने के बाद भी नहीं टूटा है। वो हमेशा कहते थे मुझे दो लोगों ने तोड़ा है, एक बिसारिया साहब, दूसरा सत्या। मैंने ये तो खैर मजाक है कि हमने क्या तोड़ेंगे इतने बड़े कलाकार को। हाँ, उनको लेकर मैंने एक प्ले किया था, वो मेरी शुरुआत के दौर की आ, काम थी, आ, काम था। सूर्यमोहन जी सर आप जानते होंगे, आपने आप मुझे बुलाया था आ, काम करने के लिए, तो मैंने किया था। देखिए तब से मेरे माइंड में चल रहा था कि I want to create certain certain things which वो मेटाफर में हो, वो आ, मतलब क्या कहें उसको, वो सिंबल्स में हो, मेटाफर में हो, जो दृश्य में हो वो ना होकर कुछ और हो, वो एम्बिग्विटी में हो, वो है भी और नहीं भी की स्थिति में क्रिएट हो, तो ताकि दर्शक भी उसमें एक हिस्सा बने और ढूँढने की कोशिश करे उसके अंदर के दृश्य को। तो मैंने प्ले किया था एग्जिट the king, ये यूजेन आइनेस्को का प्ले था, बहुत अद्भुत नाटक है वो। आ, शायद हिंदी में उसका अनुवाद मेरे पास है, आ, बाकी मेरे साथ जो कलाकार लोग काम किए तो उनके पास होगा, बट वो अनपब्लिश्ड है। आ, हमारे एक मित्र जो अभी इस दुनिया में नहीं है, शमसी साहब, उसको directly from adapted from French to Hindi, Urdu, तो फिर उसको हम रीमॉडिफाई रिस्ट्रक्चर किया निपा मंडली के कलाकारों के साथ, और उसका प्रस्तुति हुआ था। क्या मतलब विजुअल्स अगर आप उस नाटक को देखेंगे उसमें आ, सच में आ, बहुत आ, मतलब ऐसे dreamy dream it was a surrealistic play completely surrealistic play उस नाटक के बारे में मुझे आज याद आ गया सूर्यमोहन जी को देखकर मंच पे, यहाँ पर। अगर वो इस समय मौजूद हो तो सुन रहे होंगे, नहीं हो तो बाद में मैं उनसे फ़ोन करके बोलूँगा, मुझे बहुत याद आ रहे थे आप। तो दो हज़ार उन्नीस सौ, दो हज़ार तीन की बात है ये। 2003 में ये नाटक हमने किया था। मैं तब ट्राई कर रहा था, क्योंकि उस, वो एक ऐसा समय था, मैं अब सच बोलूं कि 2003 एक ऐसा समय था जो एक संधि क्षण था मेरे जीवन में। मैं संधि क्यों बोल रहा हूं, वो बहुत महत्वपूर्ण है, मैं बहुत जगह पे ये जिक्र किया हूं। It started at 2002 and it ended in 2005, uh, 2007, 2006। ये जो पांच साल, ये मेरी बिल्कुल उथल पुथल का समय था। इसके पीछे कई कई कारण हैं और सबसे बड़ा मेजर कारण बाबा कारंत का चले जाना। कारंत का इस दुनिया से जाना एक बहुत महत्वपूर्ण पड़ाव है मेरे लिए। मैं चाहे मैं इसको शायद बहुत कम लोगों से मैं शेयर नहीं किया हूं किसी के साथ, ना ही मैं करना चाहता हूं, मेरी बहुत पर्सनल है। बट इत, इतना मैं कह दूं कि कारंत जी के साथ काम करते करते एक खास किस्म के काम में हम अपने आप को ढालने की कोशिश कर रहे थे। तो आप देखेंगे 2003 तक मेरे जितने सारे काम है वो ज़्यादातर म्यूजिकल है, ज़्यादातर फोक बेस्ड है, ट्रेडिशंस को लेकर काम किया गया, क्योंकि मैं मेरी मेरे जन्म और मेरी उत्पत्ति, मेरी कार्य करने का जो जो ताकत सोर्स जो है वो मेरी मिट्टी का है, मेरी जमीन का है। तो वहाँ वहाँ का फोक, वहाँ की कीर्तन, वहाँ के ना, नाच और वहाँ की फेस्टिवल्स, वहाँ की त्यौहार, ये सारी चीजें जो है मेरे नाटक में बिल्कुल शुरू से, स्टार्टिंग फ्रॉम झिमिटी खेला 1988 के प्रस्तुति, अगर हम उसको एक पड़ाव मेरे जीवन का मानता हूं, जो संगीत नाटक एकेडमी की वजह से वो यंग डायरेक्टर स्कीम में ये प्ले हमने खेला था, तो वहां से ये शुरू हुआ था। वो भी कारंत जी की वजह से हुआ, क्योंकि मैं भारत भवन में तब काम कर रहा था और कारंत को देख देख कर हम हम भी उसी तरीके से काम करने के लिए प्रेरित हुए और वहां से शुरू होकर ये चलता रहा। और ये जैसे ऐसा लगा कि the road is very clear for me, मेरे लिए रास्ता बहुत साफ है, क्योंकि कारंत जी को फॉलो करना है। गुरु को आप फॉलो कर रहे हो तो गुरु ने तो मार्ग बना दिया, रास्ता बना दिया, तो आप उसमें चलते जा रहे हो, तो कोई दिक्कत ही नहीं हुआ। इससे इसके बीच में मैंने दस पंद्रह बीस जो भी जितने नाटक किए, दिल्ली में बहुत सारे प्लेस किया, तो मैं इसका नाम भी अभी गिन नहीं पाऊंगा। तो उसमें दो बहुत महत्वपूर्ण प्ले भी था।
रामेश्वर प्रेम का लिखा हुआ दो नाटक, शांत सागर में एक रोज जो 92 में हमने खेला था, और बाजी 97 India's independent 50 years of India's independence के दरमियान एक शहादत की कहानी इसके ऊपर हमने खेला था। बट वो ये उस कारण जी इसका म्यूज़िक करते किए थे। मैं नागमंडल किया था उस दिन मैं नीलम मैम की वो इंटरव्यू सुना, बातचीत सुनी, मुझे बहुत अच्छा लगा कि नागमंडल उन, उनकी एक बहुत महत्वपूर्ण प्रस्तुति है जिसके ऊपर उन्होंने बात किया। तो उसी सिलसिले में भले ही मेरी नाटक का इतनी चर्चा में नहीं आया, बट 93 में मैं 93 में मैं नागमंडल किया था, इसमें कारंत जी ने म्यूज़िक किया था। अद्भुत संगीत था। माया सी रजनी, सपनों सी सजनी, जागोरे प्रिय संगिनी, दिन अंधियारा रात उजियारा, दिन अंधियारा, कैसा है जीवन तेरी, कभी आता फन फैलाए पुचकारता, कभी आता फन उठाए फुफकारता, जागो रे प्रिय संगिनी। ये कारंत जी ने ये लिखा था मेरे नागमंडल के लिए गाना। तो वो एक समय कुछ था जो ऐसा लग रहा था कि वी आर पैम्पर्ड चिल्ड्रन, हम लोग सच में किसी ने हमें हथेली पे ले रखा है, वो हमारा बाबा है, उसका हमारे ऊपर, उसका हमारे हाथ पे उनका हाथ है हमारे सर पे, तो आप कंप्लीटली सिक्योर्ड है, कम कंप्लीटली सिक्योर्ड, कोई टेंशन नहीं है। एक ही टेंशन था बस रोजी रोटी कैसे कमाया जाए, वो हम बैक स्टेज में काम करके करके निकाल लेते थे। बट जो दिमाग का खुराक है वो कारंत जी था, कारंत जी का था। बट बाबा का चले जाने से 2002 में मेरे अंदर एक वैक्यूम पैदा हुआ, एक वैक्यूम पैदा, कंप्लीटली वैक्यूम। मुझे लगा कि मैं फिनिश हो गया, मतलब शायद बाप का चला जाना और बाबा का चला जाना शायद एक जैसा स्थिति था। मैं उस स्थिति में जिया, बहुत दुख तो खैर जो हुआ वो अलग बात है, पर काम क्या करूँगा अब वो नहीं है। तो जो काम वो हमेशा मेरा नाटक देखते, सबसे बड़ी चीज है कारंत जी नाटक देखते थे, एनालाइज करते थे, हमेशा ये कहते कि तुम अपने स्टेट पे जाके काम करो, तुम अपने जगह में जाके जिस दिन काम करोगे ना उस दिन तुम कुछ बन पाओगे। ऐसे हिंदी में करके तुम्हें क्या मिलेगा, वो ऐसे कभी-कभी बहुत डिसहार्टन भी कर देते थे। बट आज मैं रियलाइज करता हूँ शायद उसी से मुझे ऊर्जा मिला कि मैं रिटर्न कर रहा हूँ अपने स्टेट को। वो इतने साल का बाद शायद फलभूति फलीभूत होगा एक दो साल में। बट वो कारंत जी के जाने के बाद मैं जब बिल्कुल ब्लैंक हो गया, खाली हो गया, तब साल एक साल लगा उस दुख से उबरने के लिए। बट उसके बाद जब मैं अपने आप को थोड़ा स्थिर किया तब सोचा मैं क्या करूँगा। जिस तरीके से कारंत जी काम करते थे वो कारंत था, हम नहीं थे, वो उनकी अनुभूति था, उनकी एक्सपीरियंस था, उसका हमने थोड़ा छिट्टा ऐसे से होता होता है ना, थोड़ा सा छिट्टा हमारे ऊपर गिर गया तो आप उसी से खुश हो गए। I have to find my own way. तब मैंने सोचा मैं अपना रास्ता खुद चुनूँगा। मैं कारंत जिस तरीके से काम करते थे मैं कर ही नहीं सकता, और मैं जिस तरीके से कारंत जी को फॉलो करता काम किया उसका कोई मतलब ही नहीं है। Ultimately it will end में नो यार, कहीं में लेके नहीं जाएगा।
तब मैं, मेरे लिए वो जो वैक्यूम पीरियड था, उस समय सूर्यमोहन जी मुझे मिले और सूर्यमोहन जी ने मुझे बुलाया, हमारे ग्रुप में का प्ले करो। तब मेरे पास दो तीन ऑप्शन थे, क्योंकि उसी समय मैं जो नाटक कर रहा था दिल्ली में, मेरे पास शांत सागर का एक रोज का स्क्रिप्ट था, जो ऑलरेडी टेस्टेड स्क्रिप्ट है, जो मैं बाजी कर चुका था नाइन्टी सेवन, नाइन्टी एट में, वो बहुत अच्छा नाटक था। मैं और भी बहुत सारे प्ले स्क्रिप्ट्स मेरे पास थे, मैं कोई भी कुछ भी कर, मतलब एक नाटक उठा के कर सकता था। गिरीश कर्नाड का मैं नागमंडल या हयवदन या तलदंड भी ना, कोई भी नाटक उठा के कर सकता था, पर मैं मेरे लिए आसान था, क्योंकि सूर्यमोहन जी को मैं अगर रिक्वेस्ट करता कि मैं ये करूँगा, वो मना नहीं करते, मुझे बहुत प्यार करते हैं और उनको मालूम है कि सत्या जो करेगा उसमें कम से कम अच्छा बुरा वाली बात है, वो, वो उसमें एक सीरियसनेस तो होगा काम का। तो ये इतना तो विश्वास एक दूसरे के प्रति था। तब मैं उनको बोला, मैं एक बिल्कुल नया नाटक करना चाहता हूँ। तब क्या हुआ कि इत्तेफाक देखिए कि उसी दरमियान हमारी एक फ्रेंड, मेरा और मेरे हमारी कॉमन फ्रेंड, मेरा एक दोस्त है लोकेश जैन दिल्ली के। लोकेश बहुत मेरे अंतरंग बंधु है, अभी भी हम बात करते हैं, बहुत दिल से बात करते हैं। बहुत कम लोग हैं मेरे साथ बात करते हैं जिसमें लोकेश एक है, तो अलग रेगुलर हम कांटेक्ट में बने रहते हैं। तो लोकेश का एक फ्रेंड है जो बाद में मेरे दोस्त बने, उनका नाम शमशी साहब है, वो फ्रांस से आए थे। He was settled in France but he is from Daryaganj. तो उन्होंने पहले हम लोकेश को लेकर ये नाटक करने के लिए दिल्ली में हमने इसको अनुवाद किया था, बट उन्हीं से करवाया था। फिर जब सूर्यमोहन जी का मेरे बात आया करने के, तो मैं स्क्रिप्ट उनको दिया, मैंने कहा मैं ये प्ले करना चाहता हूँ। वो play completely different, it's a totally absurd play. Eugenio Ionesco का नाटक है, आप समझ सकते हैं, जिसे chair, the lesson, bald prima prima donna, rhinoceros, इस तरीके के नाटक जिन्होंने लिखा है। अब, अब उस पीरियड का, सेकेंड वर्ल्ड वॉर का बाद का जो एक स्थिति था यूरोप में, जिसमें एग्जिस्टेंशियल फिलोसॉफी को लेकर सार्त्रे, कैमू, अपना बेकेट एंड आइनेस्को, इस तरीके का एलबी, इस तरीके का लोगों ने काम, बहुत सीरियस काम किया था। जबकि उसका हमारी भारतीय परंपरा में, भारतीय परिप्रेक्ष्य में मैं देखता हूँ, अब वो उसका डायरेक्ट लिंक नहीं मिलता है हमको, क्योंकि हमारा साथ शायद इस तरीके का घटनाएँ घटित नहीं हुआ है, हुआ है टुकड़े टुकड़े में है, पर उसकी एक कंटिन्यूटी नहीं है। जैसे यूरोप में कंटिन्यूटी मिलता है, वो उस तरीके से हमारे यहाँ पे उसका कंटिन्यूटी नहीं है, क्योंकि यूरोप में ब्रेकिंग ब्रेकिंग हर चीज में ब्रेक है, एक चीज बनता है और वो बिल्कुल तोड़ दिया जाता है, फिर दूसरा शुरू होता है। जैसे रियलिज्म आया और लोगों ने उसको एकदम से ब्रेक किया और वो दूसरे फॉर्म्स में हमारे सामने एक्सप्रेस होता है आज आके, एक्सप्रेशनिज्म में, अब इम्प्रेशनिज्म में, दादाइज्म में, या फिर इम्प्रेशनिज्म में तो इस तरीके के फॉर्म्स में या रेडिकलिज्म इस बट हमारी यहाँ पर उस तरीके से एक्सपीरियंस नहीं है। हमारा जो परंपरा है वो एक धारा प्रवाह चली आ रही है परम परंपरा जिसको हमने कभी बीच में ब्रेक नहीं किया, जैसे यूरोप में ब्रेक किया है, वो वार की वजह से हो या जो भी उनके साथ समय स्थिति रहा हो उसमें टूट जाता है तो एक नए सिरे से सृष्टि होता है, उसमें फिर नई खोज हो जाता है। इसका एक फायदा यूरोप ने उठाया है, क्योंकि यूरोप के literature, science, industrial development, industrialisation, इसमें बिल्कुल सब कुछ को नकारते हुए एक नया लाइफ स्टार्ट होता है। उनके लाइफ स्टाइल भी ऐसा ही बन गया। बच्चा बड़ा होता है, बाप को नकार देता है, वो अपना लाइफ शुरू करता है, पर हमारी यहाँ जीवन दूसरा है। तो यहाँ पर एक धारा प्रवाह, कंटिन्यूटी, एक relationship from starting from Bharat Muni से लेकर एक कंट बीच में कई सिचुएशंस में तोड़ने की कोशिश किया गया, पर हम फिर स्रोत को जोड़ने की कोशिश किए हैं। ब्रिटिश पीरियड में काफी कुछ इसको शैटर किया गया, मुगल काल में इसको कोशिश किया गया कि दूसरे तरीके से दूसरे परिप्रेक्ष्य में देखा जाए, बट हमने फिर इसको हर चीज को जोड़ने की कोशिश किया है। तब हम वापस आए अपने रूट्स पे। ये रूट्स मूवमेंट का शुरुआत हो गया इंडिपेंडेंस के बाद, थिएटर ऑफ रूट्स, जिसके ऊपर हमारी दिग्गज, हमारे गुरुजनों ने, हमारी जो रंग दृष्टा, रंग सृष्टा लोग हैं जिन्होंने काम किया, कारंत जी, हबीब साहब, पाणिकर, इन, इन लोगों ने, शंभुदा, उत्पल दत्त यात्रा के ऊपर, साउथ में भी वो बहुत काम हुआ है, P L Deshpande, G P Deshpande, ये लोगों ने काफ़ी काम करने की कोशिश किया है। बट हमारी ये स्थिति में आज जो कंटेम्पोरेरी थिएटर की बात हम करते हैं वो कहीं हमारी वहाँ से जुड़ी हुई है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल डिफरेंट है। तो ऐसे स्थिति में 2003 में मैं जब इनको ये नाटक दिया, बेसिर पैर का नाटक, अब मैं उसको यही कहूंगा उसका कोई ना कोई सर है ना कोई कोई पैर है। अगर हम उसको आज इट इज पढ़ते हैं तो मैं इंडियन हूं, भारतीय परंपरा को बिलोंग करता हूं, तब मैंने इसके अंदर में संस्कार और संस्कृति और अपना कल्चर को ढूंढने की कोशिश किया। तो उसके अंदर में मैं एक कंटिन्यूटी को ढूंढने की कोशिश की, तो वो कंटिन्यूटी मुझे स्वर्ग की इंद्र से लेकर, मतलब प्रथम आदमी सृष्टि का ब्रह्मा की क्रिएट के वहां मनु से लेकर आज तक की जो जो मानव सभ्यता का विकास हुआ है, या दशावतार के लिए हमारी बात अगर किया जाए, वो एक तरीके से इवोल्यूशन प्रोसेस है, कंटिन्यूड इवोल्यूशन प्रोसेस। वो चाहे डार्विन ने बाद में थ्योरी डेवलप किया है, पर हमारी दस अवतार को आप अगर देखते हैं, <clears throat> मत्स्य, कश्यप, वराह, जो नरसिंह, बलि, ये वामन अवतार, इस तरह की लेकर कली कली तक हमारी जो दस अवतार, ये कहीं बिल्कुल थ्योरी ऑफ़ इवोल्यूशन को दर्शाता है कि पानी के अंदर से पहले जीव का सृष्टि होता है, उसके बाद रेप्टाइल्स होता है जो एम्फीबियस है, पानी और इसमें रहते हैं, उसके बाद चार पैर वाला प्राणी होता है, उसके बाद दो लेग वाला इंसान होता है और उसके बाद संहार होता है। ये जो कंसेप्ट मैं कोशिश किया उसको उस नाटक का साथ जोड़ने के लिए, तब हमारी जो चरित्र बनता है वो अपने आप को ईश्वर से कम नहीं मानता। वो कहता, वो मैं था, हूँ, उसमें है लाइंस कि मैं हज़ारों साल पहले मैं विद्यमान था, हूँ और रहूँगा, मेरी मृत्यु नहीं होगा। जबकि नाटक में वो बार बार मरता है, क्योंकि इसने इन्होंने लिखा है, आइनिस्को ने उस तरीके से लिखा है। तो इस तरीके से नाटक को जब हमने जुगल किशोर को लेकर करने की कोशिश की तो बहुत प्रॉब्लम्स आया। प्रॉब्लम, पहला प्रॉब्लम ये है, एक्टर्स का प्रॉब्लम है। एक्टर का प्रॉब्लम क्या आ, कि actor is not tuned to this kind of work. He is a great actor, he is a, but he has certain ideology, certain uh, uh, उनका बॉडी लैंग्वेज uh, जो मैं चाह रहा था वो शायद ना हो, कुछ क्यों ऑलरेडी उनका एक्सप्रेशन दूसरा है। अब मैं इस नाटक में तलाश रहा था कि क्या बनेगा मुझे पता नहीं, I have no idea at all. मैं ऐसे घबराहट में ये नाटक किया क्योंकि मैं कंटेम्पोररी नहीं, सॉरी, मैं जो ट्रेडिशनल थिएटर्स या म्यूजिकल ड्रामा पहले करता था उसको तोड़कर या उसको छोड़कर एक नए व्याख्यान के साथ एक नए संज्ञा में अपने आप को डालने की कोशिश कर रहा हूं, जो प्रेरित तो है, मतलब है वेस्टर्नाइज्ड, बट उसकी जो आत्मा है वो कहीं वो कारंत की आइडियोलॉजी को बिलोंग करता है, वो वही ध्वनि की उसके को की तरफ वापस चला जाता है। उसमें साउंड है, बहुत साउंड है उसके अंदर। हाँ, साउंड ऑफ हार्ट बीट सबसे बड़ी चीज है। हृदय की, एक हृदय हजारों टुकड़े में टूट जाता है और जाके दीवार में चिपकता है और हर जगह से धड़कने की आवाज, और मेंढक उसमें है, मेंढकों की बारिश है, मेंढक की टर्राने की आवाज, आसमान में ग्रह नक्षत्रों की गति। ये अखिलेश मिश्रा जी ने इसका म्यूजिक, अखिलेश जी ने इसका म्यूजिक किया था जब ये दुनिया में नहीं है, वो भी जा चुके हैं। तो ये एक प्रयास मेरा यहाँ से शुरू हुआ, मेरा एक नया संस्करण, नए किस्म का रंग, रंग यात्रा, जिसको बाद में हैदराबाद आने के बाद मैंने उसको ढंग से थोड़ी तराशने की कोशिश किया, उसको उसका नाम दिया विजुअल थिएटर। अच्छा, विजुअल थिएटर में अगर, अगर कोई कहे तो आपने अपने पुरानी अतीत को बिल्कुल छोड़कर नया शुरू किया क्या? मैं कहूंगा कि बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है। मैं जो काम कर रहा था उसका जस्ट थोड़ा सा उसको ट्विस्ट किया, उसका थोड़ी सी टर्न चेंज, चेंज करने की कोशिश किया। इसमें अब अगर मैं कहूं तो मेरी दृष्टा जो है वो कारंत है। कारंत जी के साथ रहते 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 जो संगीत के ध्वनियों की जो, जो, जो कान में ध्वनि गिरती थी वो मेरी आंखों में दिखाई पड़े।
तो देखिए, साउंड की रिदम, साउंड की लय, ताल को मैं दृश्य में पकड़ने की कोशिश किया। कुछ नहीं, इट्स वेरी सिंपल. अगर आप थोड़ी सीरियसली इस चीज को सोचें, आप दोनों में डिफरेंस नहीं कर पाएंगे। म्यूजिकल ड्रामा और विजुअल थिएटर में कोई डिफरेंस मुझे नजर नहीं आता, आ, मुझे कोई ज्यादा नजर, नजर नहीं आया। हाँ, यही है कि ध्वनियां तरंग, ध्वनि तरंग दृश्य तरंग में बदलता है, बस दैट्स इट. आप जैसे ध्वनि के को हम ताल और लय में बांटते हैं तभी तो संगीत बनता है, नहीं तो नॉइज है। उसमें अगर हम, हम उसको परि, परिमार्जित करते हैं, परिसंस्कृत करते हैं, तब वो म्यूजिक बन, बनता है। तो चाहे वो हमारे डायलॉग्स के माध्यम से हो, चाहे वो संगीत के माध्यम से हो, चाहे वो साइलेंस में हो, हर, हर संगीत है। और वो इन लोगों की जैसे मैंने कहा, संजय बाबा कारांत, पीयूष मिश्रा, चित्तरंजन त्रिपाठी, इन, इन लोगों, इवन बजाज साहब के काम में भी, बिकॉज वो कवि है। बज्जू भाई, बज्जू भाई के काम में जलडमरू बाजे अद्भुत नाटक मैंने उनके साथ किया था। मैं वो एक्सपीरियंस, एक एक नाटक का एक्सपीरियंस तो ए, एक एक पूरा बयान करेगा, एक सेशन लेगा। खैर, तो जो ध्वनि, अब पहले मैं ध्वनि के साथ काम करता था, म्यूजिक के साथ काम करता था, फोक ट्रेडिशंस के साथ काम करता था, उसमें से मैंने उस ध्वनि को जो कान में बढ़ता था, मैंने उसको आंखों में देखने की कोशिश किया, बस। और आंखों में जब मैं दिखाई दिखाई दिया, उस कोई जरूरी नहीं, मैं अभी भी कह रहा हूं, पहले कहा था कि इसका फिजिकलिटी, फिजिकल हो कोई जरूरी नहीं है, वो, वो कहीं आपकी माइंड में है। तो इसीलिए मैं स्पेस को ताल और लय में बांटने की कोशिश किया। अब मैं इसमें अपने अपने गुरु अगर कोई कहेंगे, मैं बिल्कुल बाबा कारांत को कहता हूं ये मेरे गुरु हैं। और बाद में उसको निखारा रविंदा ने, रविंदा और रतन थियम, ये दोनों का साथ मेरा अटूट संबंध। बंसी जी, बंसी जी, ये तीन, तीन लोगों के साथ मैं बहुत काम किया। और इनसे काम, क्योंकि ये लोग सारे विजुअल्स के लोग हैं और इनके साथ काम कर रहा था, रविंद्र रतन का साथ काम करते करते मैंने उनके अंदर में उनकी जो नेचर को, नेचर का जो एस्थेटिक्स है, तो उन्होंने कैसे दृश्य में बदलती है, एक्टर अपनी बॉडी में, अपनी फिजिकलिटी में उसको अडॉप्ट करता है, और वो नेचुरल एनवायरनमेंट्स, फेस्टिवल्स का कलर्स, तो ये सारी चीजें जो दादा के नाटक में आते हैं वो कहीं मैं आत्मसात करने की कोशिश किया। उसके साथ बंसी जी के कलर स्कीम्स, बंसी जी के लाइंस की जो, जो खेल है, वो पहाड़ों की वजह से, हिल्स की वजह से जो उनकी हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, डायगोनल लाइंस होती है, उसमें जो रिदम पैदा होता है। उनका पिछले दिनों का एक डिजाइन, एक नाटक का, मैं नाटक देखने का मेरा अवसर प्राप्त नहीं हुआ। जिंदगी और जौंक का मेरा दोस्त है कन्हैया, कन्हैया ने मुझे वो फोटोग्राफ भेजी थी। मैंने उसको देख के मैंने, मुझे लगा क्या ये कश्मीर, कश्मीर की वैली तो नहीं है, वो पगडंडियां नहीं है, वो बिल्कुल ऐसे लग रहा था कि आप पगडंडियों में चलते हुए जा रहे हो, चलते हुए जा रहे हो। बंसी जी एक अद्भुत, अद्भुत क्रिएटर है, अद्भुत, रियली अद्भुत क्रिएटर। अगर आप काम नहीं किए हों शायद आपको पता नहीं चलेगा, सिर्फ देखने से नहीं होगा, उसको समझना और महसूस करने की जरूरत है। बंसी जी आप लैंडस्केप्स क्रिएट करते हैं अपने डिजाइन में और अपने एक्टर्स की बॉडी लैंग्वेज के थ्रू, बट कहीं उसको डायगोनली ब्रेक करते हैं। जो, जो डिसिप्लिन क्रिएट करते हैं उसको इमीडिएटली ब्रेक भी कर देते हैं। एक कहीं ना कहीं डायगोनल फोर्स आएगा, वो सब काट के चला जाएगा। मेरे एक बार उनसे बात हुआ तो इसका मतलब समझाइए, तो उन्होंने कहा कि अगर पगडंडियों में, पहाड़ों में, पगडंडियों में आप देखोगे तो अगर रोड गया है ऐसे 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 रास्ता जाता है नीचे की तरफ को, और बसें में, बसों में भी आप जाते हो, बसें ऐसे घूमती है, ऐसे जाता है, पर एक आदमी पैदल जा रहा है, he will never follow this track, he will go straight, उस लाइन को काटता हुआ जा रहा है। Very interesting phenomenon, very really those who are interested for design, those who are really interested to know about the philosophy of this concept, he must go at least once Bansi ji से एक बार पूछ ले या कहीं इसको चर्चा में ले ले। ये अद्भुत कृति, अद-, मतलब शायद मुझे दूसरा किसी ने ये बात बताई नहीं होगी। देखिए कितनी बड़ी सौभाग्य है कि बस ऐसा ही बात करते करते अचानक उनके मुंह से निकल गया, और जो निकल गया वो जीवन का मार्ग बदल देता है, जीवन का दिशा बदलने का एक ब-, एक अमिट छाप छोड़ जाता है आपके, आपके पास। तो बंसी जी का साथ ये आज उसका स्पोर्ट्समैन स्पिरिट, उनका काम का जो है स्पोर्ट्समैन से एक्टर एक एथलीट होना चाहिए। वो हमेशा कहते हैं एक्टर एक एथलीट होना चाहिए, क्योंकि वो खुद फुटबॉल प्लेयर है शायद। मैंने उनको एक फिल्म लिखा था, चो, छिप, चोर चोर छिप जा, उनकी ब-, जवानी में उन्होंने एक फिल्म बनाया था बच्चों के लिए, करण जी का डायरेक्शन में, उसमें वो फुटबॉल खेलते थे हाफ पैंट पहन के, <laughs> वो बंसी कौल, और आज वो महान, अ, वो ब-, वटवृक्ष बने हैं। तो वो जो, जो कंसेप्ट है बंसी जी का डिजाइन्स को लेके, मैंने अडॉप्ट करने की कोशिश की। रविंदा का साथ काम किया, रविंदा का साथ काम कर वो उनके अंदर में वो बहुत एक मल्टी डायमेंशनल बहुआयामी आदमी है।
उसको समझना बहुत मुश्किल है। वो खुद अपने को नहीं जानता है कि मैं हूँ क्या। उनको वो परिसीमा को नाप नहीं सकता कोई, उनको कोई सीमा में बाँध नहीं सकता। वो अपरिसीम है, आप इधर से पकड़ो तो उधर भाग जाएगा। उनकी रियल लाइफ में भी आप उधर देखोगे बंसी रविंद्र आ रहे हैं तो थोड़ा आप इधर मुँह किया और फिर पलट के देखे, और वहाँ तो है नहीं, कहाँ गया, पता नहीं कहाँ गायब हो गए। दूसरे बार में वो उनकी फिजिकलिटी में है, उनके माइंड में है, उनके वर्क तो उसका रिफ्लेक्शन है। वो सारे काम हमारा पर्सनालिटी का रिफ्लेक्शन होता है। तो ऐसे जब अनएक्सपेक्टेडनेस, अनयूजुअलनेस, अनएक्सपेक्टेड बिहेवियर जो हम उम्मीद नहीं करते वो ऐसे क्रिएट कर देंगे, आयरनी क्रिएट हो जाता है उनकी, मतलब स्पेस के अंदर में वो ऐसे आयरनी कर, जब आप एक्सपेक्ट करते हैं कुछ होगा, ये ये होने वाला है, कोई घटना आता है, ऐसे होने वाला है, और आप जा रहे हो जा रहे हो, बिल्कुल कगार पे जब पहुंचते हो कुछ और हो जाता है। मतलब ऐसे अनएक्सपेक्टेड डायरेक्टर वो क्या करेगा नेक्स्ट मोमेंट में उसको खुद को नहीं पता होता है। अब वो अगर वो सुनेंगे तो हो सकता है मेरे ऊपर नाराज हो जाए, बट फैक्ट is fact. मैं ये मेरी एनालिसिस है और मैं उनको बहुत अच्छी तरह से एनालाइज किया हूं। तो ये जो अनएक्सपेक्टेड, जो थिएट्रिकलिटी पैदा होता है, जिसमें आयरनी पैदा हो जाता है, आयरनी पैदा होता है, व्यंग पैदा होता है। और दूसरा, रविन के साथ काम कर मैं एटमॉस्फेयर बनाना सीखा, how to create environment, जो कि विजुअल थिएटर का एक मेजर एस्पेक्ट है, एनवायरनमेंट। वो ये दृश्य को आप किस वातावरण में ले जाते हो, वो वातावरण एक जो एनवायरनमेंट क्रिएट होता है, वो एनवायरनमेंट जरूरी नहीं है कि इलस्ट्रेशंस हो, जो आप जो विजुअल्स क्रिएट कर रहे हो, वो जो टेक्स्ट, राइटर का टेक्स्ट है, उसका ट्रांसलेटेड विजुअल्स बिल्कुल नहीं होना चाहिए, वो होना भी नहीं चाहिए। मैं नहीं चाहता हूं राइटर ने जो लिख दिया है मैं बिल्कुल उसको फॉलो नहीं करूंगा। बहुत सारे निर्देशक, मैं बहुत सारे प्ले राइट्स ना मेरे ऊपर नाराज हुए हैं कि मैं उनको फॉलो नहीं करता। रामेश्वर जी के साथ मेरा कई बार लड़ाई हुआ है, उनके साथ मेरा एक अलग संबंध है, तो दो तीन नाटक उन्होंने मेरे लिए लिखे हैं। जब मैं खुद लिखवाया उनके साथ बैठ के, पर जब करने का बारी आता है मैं कुछ दूसरा कर, करने की कोशिश करता हूँ। तो उस वो क्यों नहीं करूंगा? आई मैं भी एक सृजन सृजन करता हूँ, एक क्रिएटर हूँ एज ए राइटर। मैं एक पैरेलल मेरी अपनी क्रिएशंस है नाटक में, क्योंकि नाटक तो राइटर के हाथ से जो जन्म लेता है वो नाटक नहीं है, वो पाठक है, और उसको पठन है, तो कर सकते हैं आप, वो काव्य है। पर जब मंच पर प्रस्तुत होता है उसमें वो प्ले राइट वहां नहीं होता, वहां मैं होता हूं, मेरे कलाकार होते हैं, that's it, और दर्शक होते हैं देखने के लिए, वहां पे कोई प्ले राइट नहीं होता। इसीलिए वो जो क्रिएट होगा वो प्ले राइट से प्रेरित होकर कुछ दूसरी फॉर्म में जाएगा। वो फॉर्म <coughs> का जब हम हम तलाश करते हैं तो उसके अंदर में ये सारी, ये जितने सारे लोगों का बात मैंने कहा, करण जी की ध्वनियां, करण जी हमेशा कहते थे कि ध्वनि को सुनने की जगह उसको देखो। वो अब मुझे कहते थे कि क्योंकि मैं लाइट्स करता था उनके नाटकों में तो वहाँ पर जब कोई गा, गाने का देखिए कितनी इंटरेस्टिंग बात है कहाँ चीज़ें कैसे ट्विस्ट होता है वो आपका रास्ता शुरू से बन, बनना शुरू होता है आपको पता ही नहीं चलता कि आपके साथ ये घटना घटित हो रहा है। और एक समय पे आके जब वो फल देने लगता है तब आपको लगता है यार मैं एक ये काम चेंज कर दिया। पर आप कुछ से नहीं करते। आप शुरू से कंटिन्यूटी आपकी बचपन से जुड़ी रहती है उसके साथ। फेजेस आते हैं लाइफ में। करण जी स्कंदगुप्त नाटक मुझे याद है। अब स्कंदगुप्त में मैं लाइट्स करता था जबकि इसका डिज़ाइन मेरा नहीं था डिज़ाइन शायद सुरेश भाई का था सुरेश भरद्वाज का। अब वो चले जाने के बाद मैं भारत भवन जैन किया था 84 में तब ये नाटक रनिंग में था आलोक वगैरह इसमें रोल करते थे। जीतू आलोक जावेद भाई विभा सरोज मैं मांगीलाल राजकमल कामले ये बहुत सारे मेरे पुराने दोस्त लोग हैं ये सब इस नाटक में थे भारत भवन में। तो शुरू होता है संजय मेहता जो स्कंदगुप्त का रोल करते थे। मंच में आपका दृश्य आपका सामने वर्णना कर रहा हूँ आप, आप थोड़ा सा गौर से सुनने की कोशिश करें। थर्ड बेल हो जाता है complete dark complete dark pin drop silence. एक दो तीन चार पांच ये पांच साइलेंस है। पांच सेकंड के बाद एक फ्लूट में ट्यून आता है आह वेदना मिली विदाई। आप इमेजिन कीजिए, जस्ट ट्राई टू विजुअलाइज it, आंख बंद करके आप देखिए, इसको विजुअलाइज कीजिए, कितना सुंदर क्षण है वो। आह वेदना, प्रसाद की लाइन है, आह वेदना मिली विदाई, मैंने, मुझे याद नहीं आ रहा है, मैंने भ्रम बस, मैंने भ्रम बस जीवन संचित मधुकरियों की भीख लुटाई, चढ़कर मेरे जीवन रथ पर प्रलय चल रहा अपने पथ पर, मैंने निज पद बल प, प, पर क्या हारी लड़ाई, आह वेदना मिली विदाई। ये गाने का ट्यून आता है और आलाप के साथ। एक करण सॉरी रविंद्र का डिजाइन था, स्टेप्स होते थे। देखिए स्टेप की रिदम है, मतलब क्या आप कैसे देखिए विजुअल्स बनता है, वो बात करने लगता है ऑडियंस के साथ, पीछे से बैकलाइट आता है, एक लो शार्प बैकलाइट, शायद मुझे लगता है कि कोई हैलोजन 600 हैलोजन होगा, एक शार्प बैकलाइट आता है, सिंहासन, एक थ्रोन रखी है अपर लेवल पे, छह फीट हाइट पे एक थ्रोन है, और थ्रोन से सीढ़ियां नीचे जाता है, और सबसे ग्राउंड फ्लोर में संजय घुटने पर वहां बैठा रहता है, और उसके छह फीट हाइट पे थ्रोन है। लाइट जब पीछे से आता है, गोल्ड शायद अंबर कलर, गोल्डन एक तरफ गोल्डन और एक तरफ अंबर कलर का शायद लाइट, वैसे छनता हल्का सा संजय के ऊपर गिरता है और संजय का शैडो ऑडियंस तक चला जाता है।
इस धुन के जो टाइमिंग है और लास्ट म्यूज़िक के लास्ट होते होते आपका लाइट्स का फ्लो बढ़ रहा है और all in sudden duck sharp cut lights आता है, सीन स्टार्ट होता है। ये जो शुरुआत में जो हमने जो किया, ये टाइमिंग, ये जो ध्वनिया, ये जो साउंड को कारंत ने कहा है तुम देखने की कोशिश करो इसके ताल को, ताल दिखाई देगा तो एक स्टेप बाय स्टेप जो लाइट्स का जो गिरना मंच पर वो क्रिएट हो पाएगा। ये कारंत जी ने मुझे कहा था और आज मैं ये बात पब्लिक डोमेन में ये बात बोल रहा हूँ। अगर ये उस दिन ये बात अगर बाबा ने मुझे नहीं कहा होता, शायद मैं कुछ मेरी मतलब जो भी कर रहा हूँ वो शायद ऐसा ना होकर कुछ और होता, क्या क्या जाने कौन जाने क्या होता। तो वहाँ से हमने शब्दों को या ध्वनिया को या आँख बंद करके इमेजेस को या लाइट्स को, लाइट की जो चित्र बनती है उसको देखने की कोशिश किया है, सिर्फ देखने की कोशिश किया। <clears throat> जब आप किसी चीज को गौर से देखेंगे कुछ समय का, वो बाहर से तो बाहर आपको दिखाई पड़ेगा, विजुअल्स आपको दिखाई देगा बाहर से, पर आफ्टर ए सर्टन मोमेंट वो बाहर की वातावरण गायब होने लगेगा। आपको वो बाहर धीरे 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 धुंधला धुंध हो जाएगा और गायब हो जाएगा। आप उसके अंदर जब झांकोगे, अंदर जब जाओगे कुछ और दिखाई देगा, जो अब जो बाहर दिखाई दे रहा था वो ना होकर कुछ और दिखाई देने लगा है। जो कुछ और दिखाई देगा वो आपकी अनुभूति है, योर एक्सपीरियंसेस। आप जो बाहर दिखाई दे रहे थे वो तो स्कंदगुप्त था, उसकी अनुभूति था। जब मैं बाहर जाता हूँ, उसके तोड़कर जब उसके अंदर घुसता हूँ, मैं अंदर अंदर जाता हूँ, जाता हूँ, जाता हूँ और अंदर जाके झाँक कर जब देखता हूँ तो वहाँ पर वो स्कंदगुप्त की जगह कुछ एक शायद एक कमजोर, एक हारा हुआ इंसान, एक डरपोक आदमी <coughs> वहाँ पर छुआ। वो वो स्कंदगुप्त नहीं, वो आप है, वो आपकी जीवनानुभूति है। That is the hidden text. ये हिडन टेक्स्ट जो छिपा हुआ था उस स्क्रिप्ट के अंदर में, वो प्रसाद ने नहीं लिखा, वो मैं वहाँ लिखने की कोशिश किया। आज विजुअल डिजाइनर, आज विजुअल डायरेक्टर मैं वो लिखने की कोशिश करता हूँ और उसका मेरे लिखने के लिए कोई पेन पेपर की जरूरत नहीं है। मेरे लिखने के लिए तीन चीजों की जरूरत पड़ती है, लाइंस, कलर्स एंड फॉर्म। ये तीनों मेरे लिए गीता, बाइबल और कुरान है। इसके आगे मैं कुछ नहीं जानता, मुझे बस यही अल्टीमेट हो जाता है, लाइंस, कलर्स, फॉर्म्स। ये तीनों फॉर्म इस थ्री डायमेंशनल त्रिआयामी मंच, और उसके अंदर जो लाइंस, जो, जो, जो लाइंस की विजुअल्स बनती है वो आड़ा, तिरछा, डायगोनल, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, उस स्पेस में उसके महत्व क्या बन जाता है, वो थ्री डायमेंशनल स्पेस में उस लाइन का क्या वैल्यू बन जाता है और उसके रंग क्या है, वो कलर्स, ये तीनों को स्टडी करने की कोशिश की। और वो सिर्फ़ मतलब एक्टर्स की बाह्य कलर्स की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं कतई उसके बाहरी रंगों का बात नहीं कर रहा, मैं भाव की बात कर रहा हूँ। मैं दर्शक के माइंड में वो कलर्स की बात कर रहा हूँ, वो इमोशंस की, कलर मीन्स इमोशंस। उस इमोशंस, वो लाल रंग दिखाई पड़े तो कोई ज़रूरी नहीं कि लाल जो है वो सबके लिए ए, मतलब हिंसक का प्रतीक होगा, नहीं, not at all. किसी के साथ खुशहाली, किसी के साथ सिंदूर का साथ रिश्ता है, किसी के साथ इसका मतलब मतलब कोई नाड़ा लाल रंग का कोई कपड़े के साथ रिश्ता है, लाल कलर प्रॉस्पेरिटी का भी है, हो सकता है लाल ब्लड का भी हो सकता है, लाल खून का भी हो सकता है। तो ये तो जो देखने वाला होगा आदमी वो विजुअलाइज करेगा। तो इन द सेंस मैं जिस तरीके से रंगमंच की कल्पना किया है तो उसमें जो मेरी विजन है आज ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी की जो थिएटर को लेकर जो विजन है, <clears throat> तो मंच पर खाली स्पेस कुछ नहीं चाहिए मुझे। सो, यहाँ पर मैं एम्प्टी स्पेस की बात करता हूँ। एम्प्टी स्पेस जो पीट जो हमारे नाट्यशास्त्र में <clears throat> जिस स्पेस के ज़िक्र किया गया, मैं उसको अडॉप्ट करने की कोशिश किया। मेरी नाटक में पहले सेट्स होते थे, पहले मैं प्लेटफॉर्म्स, लेबल्स सब लगाने की और उसमें एक टेंशन क्रिएट करने की कोशिश करता था। डिफरेंट लेवल्स में, अलग अलग लेवल्स का, अलग अलग हाइट में, अलग अलग डायमेंशंस में, स्पेस में एक अलग किस्म का टेंशन क्रिएट होता है। That depends on the texture of the play. नाटक का टेक्सचर क्या है, उसके ट्यून क्या है, उसका टोन क्या है, उसके लैंग्वेज क्या है, तो स्पीच का रिदम क्या है, <clears throat> वो सारी चीजें वो तय करता है वो वो जो स्पेस को हम किस तरीके से डिजाइन किए हैं। बट धीरे धीरे आके ये 2008, 10, 12, 2012-13 के बाद शायद ये एकलव्य नाटक से शुरू हुआ। एकलव्य में बनाया था 2012 में या 11 में। 2013 में एक्चुअली उसका परफॉर्मेंस मैं ढंग से कर पाया, जो मेटा में बेस्ट प्ले का अवार्ड लिया, बेस्ट डायरेक्टर का। 2012 में शायद मैं उस प्ले को बनाया था, मैं कोलंबिया गया था लेके उस नाटक को। उस नाटक में वहाँ से वहाँ से मतलब मैं उस नाटक को एक मतलब एक पड़ाव मानता हूँ। वहाँ से मैं ये जो आ, हमारा जो तथाकथित the so called the designs होती है, मैंने नकार दिया। मैंने इसलिए नहीं नकारा कि उसके लिए मुझे बहुत खर्च की, पैसे की जरूरत पड़ती थी। वो तो एक बात है कि अमेचर थिएटर में इतने पैसे नहीं होते हैं, और ट्रैवल करने के लिए अगर आपको जरूरत पड़ेगा आप कहाँ कहाँ लेके भागोगे, और वो कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है, सबसे इंपॉर्टेंट <clears throat> चीज वो <clears throat> वो क्या सचमुच मेरे नाटक को इतना कंट्रीब्यूट कर रहा है? करता है, बिल्कुल करता है। एक्टर, एक्टर को प्रोजेक्ट करता है स्पेस, वो हाइट, वो लेवल्स, लेयर्स एक्टर को डेफिनेटली प्रोजेक्ट करता है। बट क्या एक्टर को प्रोजेक्ट, सिर्फ एक्टर को प्रोजेक्ट करना मेरा बहुत रंगमंच का काम है, या मैं इसके लिए रंगमंच कर रहा हूं कि मैं एक एक्टर को प्रोजेक्ट करूं, क्या मैं अपने दर्शक को वो इन्वॉल्वमेंट में ले जाऊं, उस वातावरण की उस अनुभूति में ले जाऊं, ताकि वो खुद उसका रस, वो उस दुनिया का कल्पना करे अपने माइंड में।
मुझे मंच पर करने की ज़रूरत नहीं पड़े शायद। तो एक नई नया भाषा ढूँढने की जो मेरी अनुभूति था, जो एक्सपीरियंसेस ऑफ़ लाइफ के जो अनुभूति थे, उसको लेकर मैं कोशिश किया एक ऐसा मंच कल, का कल्पना किया जाए जहाँ पर कोई डिजाइन्स ना हो। आप एक डिजाइनर ये बात कह रहा है कि मेरे नाटक में डिजाइन्स ना हो, इसका मतलब ये नहीं कि डिजाइन को मैं खत्म कर देना चाहता हूँ, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल ही नहीं, मैं इसको छोड़ नहीं पाऊँगा, वो मेरी प्राण बिंदु है, मैं खत्म हो जाऊँगा अगर मेरी नाटक से डिजाइन गायब हो जाए तो। पर उस डिजाइन को मैं अमूर्त रूप में रखना चाहता था, यानी कि उसको फिजिकलिटी को, जो फिजिकल आपके सामने दिखाई पड़ता है, वो आप, वो वहाँ ना होकर वो आपकी माइंड में वो क्रिएट हो रहा है। तब मैंने नया एक कंसेप्ट डेवलप करने की कोशिश किया जिसका नाम है माइंड स्पेस। डिजाइन और परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस और विजुअल थिएटर और visuals from the stage space to the mind space. Journey रहता है, जर्नी कहां से, मंच से शुरू होकर दर्शक के दिमाग, हजारों दर्शक देख रहे हैं तो हजार माइंड में हजार कल्पनाएँ बन रहा है। वो आप एक दिखा रहे थे मंच पर, एक मकान, एक दुकान या एक छत, एक बालकनी या एक पिलर दिखाएँगे, तो वहाँ पर हजारों पिलर्स, हजार छत, हजार बालकनी, हजार तरीके का <clears throat> बालकनी, <clears throat> हजार तरीके का प्लेटफॉर्म, हजार तरीके का सिंहासन दिखाई पड़े, जो जैसा चाहे ऐसे दिखाई दे। वो वो निराकार वाली बात होती है, वो हम जगन्नाथ कल्चर को बिलोंग करते हैं। मैं उस मतलब उस देवभूमि का हूँ जहाँ जगन्नाथ एक अमूर्त लकड़ी के खिलौने को पूजा जाता है। आपको शायद सबको मालूम होगा, जगन्नाथ, बलदेव और सुभद्रा, ये दो भाई और एक बहन कृष्ण के अवतार हैं, बलराम, कृष्ण और माँ सुभद्रा। ये तीनों का जो कल्पना किया गया है हमारी जगन्नाथ संस्कृति में, उड़ीसा में, तो ये उड़ीसा जो उत्कलीय संस्कृति है, ये का प्राणबिंदु है जगन्नाथ, जो कंप्लीटली एब्स्ट्रैक्ट है। आप जिस रूप में उसको देखना चाहोगे इसी रूप में दिखाई देगा। इसीलिए उनका हर बार नए रूप में, नए भेष में लोग उसको करने की कोशिश करते हैं। कभी बुद्ध के रूप में, कभी हाथी के रूप में, कभी सुने सोना मड़ा हुआ भेष में, कभी एक योगी की भेष में, कभी बहुत संपन्न तो, तो उसमें के लोग ना <clears throat> सोने के हाथ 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 पैर जोड़ देते हैं पंडे <clears throat> लोग, ताकि वो एक भेष, तो हम उसको अलग अलग रूप में देखने की कोशिश करते हैं। तो इसीलिए कहते हैं कि वो निराकार है। एक सिर्फ दो आँख है, व्हाइट राउंड सर्कल है, उसके अंदर में ब्लैक स्पॉट है, बस that's it. Jagannath को अगर आप ढंग से गौर से देखेंगे आपको बाकी कुछ नहीं दिखाई देगा। उसके चेहरे में सिर्फ ये दो आँखें और दो व्हाइट स्पॉट और दो ब्लैक स्पॉट दिखाई पड़ेगा। एंड ये यूनिवर्स का कल्पना कर किया जाता है यहाँ से, कंप्लीट सर्कुलर। हमारी नाट्यशास्त्र को देखिए, कंप्लीट सर्कुलर, हमारी मूवमेंट कंप्लीटली सर्कुलर। आप एक परिक्रमा लगाकर आप कहते हैं कि मैं त्रिलोक का भ्रमण करके आया, लोग हम मान लेते हैं। तो ये जो मेक बिलीव या एक कल्पना, ये इमेजिनेशन की जहाँ जो बात है, वो हमारी संस्कृति में हजारों साल पहले से ही है। हमारी नाट्यशास्त्र में बाद में, उसके पहले हमारी वैदिक परंपरा में, हमारी वेदों में, उपनिषदों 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 में, हमारी पुराणों में, धर्म ग्रंथ में, हमारी गीता भागवत में, और हम हमारी प्रत्येक एक्टिविटी में उससे प्रभावित हमारे जीवन दिनचर्या में ये सर्कल या राउंडनेस हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो फिर नाट्यशास्त्र ने उसको अडॉप्ट किया, मंदिरों का परिक्रमा को उसने अपने परिक्रम्य या एनकम्पासिंग the space, मंच को चक्कर लगा के आप पता नहीं कहाँ से कहाँ चले जाते हैं और दर्शक उसको एक्सेप्ट करता है। दर्शक वहाँ पर आप इन, कहते हैं कि अशोक वाटिका या एक उद्यान से आप दूसरे उद्यान या राजभवन से आप दूसरे उद्यान में चले जाए चले गए, तो या फिर आप यहाँ बैठे हैं, सिंहासन में बैठे हैं और नेक्स्ट मोमेंट में आप इंद्र के दरबार में पहुँच जाते हैं, तो वहाँ हमारा सचमुच कुछ होता नहीं है। सिर्फ एक परिक्रमा करने के बाद आप कहते हैं कि वाह इंद्र का दरबार कितना सुंदर है, या या ये कण्व मुनि का आश्रम है, जो भी हमारी भारतीय नाटक में लिख, लिखा हुआ है, वो हम उसको जब हम प्रस्तुत करते हैं उसके साथ हमारी परंपरा जुड़ी हुई है और ये हम उसके वाहक हैं, हमारे दर्शक भी इसके वाहक हैं। तो हमारे दर्शक सारे सिंबल समझता है। Indian audiences are more educated than anybody in the world. Western audience से बहुत एजुकेटेड है, क्योंकि मेरी बहुत मतलब प्रत्यक्ष अनुभूति रहा है वेस्टर्न कंट्रीज में जाकर थिएटर करने का, जहाँ लोग वहाँ समझ नहीं पाते हैं, पर यहाँ ऑडियंस कभी उसके लिए रिएक्ट नहीं करता, हमारी पार्ट ऑफ द लाइफ है। तो यहाँ पर कुछ भी आप कोई भी चीज को रखकर उसको कल्पना में आप एक्सटेंड करिए and it reaches to the audience, वो ऑडियंस तक पहुँच जाएगा। ऑडियंस अपनी माइंड में इस कल्पना को <coughs> से अपना <coughs> देखने की दृष्टि खुल जाएगा। तो ये ये वाली जो बात मैंने अभी कहा कि ये एकलव्य से मेरी शुरू हुआ, using an empty space with flexible elements. ऐसा नहीं कि आप नाट्यशास्त्र को फॉलो कर रहे हैं तो नाट्यशास्त्र में कहा गया है कि कुछ इस्तेमाल नहीं होता, कोई आ, मतलब कोई प्रॉपर्टी नहीं, कुछ कुछ नहीं है, कोई सेट नहीं है। मैं नाट मैं आ, वो परंपरा को फॉलो करते हुए भी मैं पारंपरिक तो हूँ नहीं। I am a contemporary theatre designer, director, scenographer, I am a contemporary playwright. So मैं कंटेम्पोरेरी आदमी हूँ, कंटेम्पोरेरी ऑडियंस। तो ऐसे स्थिति में मैं कंटेम्पोरेरी वैल्यू को मैं मैं ये नहीं मानता कि मैं किसी चीज को अगर एक्सेप्ट अडॉप्ट करूँगा तो मेरे लिए आ, मतलब अशुद्धि हो जाएगी, ऐसा नहीं है। मैं कोई शुद्धता तो किसी भी चीज में शुद्धता तो है नहीं। आप जो क्रिएट करते हो उसके अंदर में आप शुद्धता को ढूंढते हैं, उसमें वो प्यूरिटी, वो डिसिप्लिन उसके अंदर में क्या होता है। तब मैं कुछ वेस्टर्न चीजों को अडॉप्ट करने की कोशिश की। हमारे डिजाइन में बहुत सारी चीजें हैं, तो बेस जो फंडामेंटल्स ऑफ डिजाइन में प्रिंसिपल्स ऑफ डिजाइन है, उसमें टाइप्स ऑफ स्पेस सेट्स के, तो ये बहुत सारी चीजें हैं। तो मैं कुछ कुछ चीजें, कई फ्रैगमेंटल डिजाइन को अडॉप्ट किया, कई सिंबलिज्म को अडॉप्ट किया, कहीं कुछ किया, तो थोड़ा बहुत चीजों को या फ्रैक्शनल, स्केलेटल या स्ट्रक्चरल डिजाइन को अडॉप्ट करते हुए वो सिर्फ डिजाइन में न, मतलब न रह के मैं एक्टर की कैरेक्टराइजेशन में उसको जोड़ने की कोशिश किया। तब क्या होता है, मेरी एक्टर भले ही वॉल्यूमस है पर उसके अंदर ट्रांसपेरेंसी आ जाता है, फिर वो स्ट्रक्चरल लगने लगता है, फिर वो स्केची हो जाता है, पर कंप्लीट स्केच फॉर्म में आ जाता है चीजें। तो ऐसा लगता है कि थोड़ा सा यहाँ स्केच एक लाइन मारा, वहाँ लाइन मारा, यहाँ थोड़ा सा कलर्स मार दी, वहाँ थोड़ा सा कलर्स मार दिया, बहुत सारी चीजें ब्लैंक एम्प्टी स्पेस छोड़ रखा है, वो ऑडियंस उसका रंग भरेगा, और रंग ऑडियंस तो आके नहीं भरेगा, अपनी माइंड में उसको पूरा करेगा। यानी कि मेरी स्पेस, मेरी एक्टर, मेरी डिजाइन, मेरी परफॉर्मेंस सारे इंटरैक्टिव एंड इंडिकेटिव बन जाता है। वो इंटरैक्ट करता है ऑडियंस के साथ, वो इंडिकेट करता है किसी और ग्रेटर ट्रूथ के लिए, जो ट्रूथ यहाँ नहीं है, जो दर्शक अपने माइंड में उस ट्रूथ को देखने लगता है। And audience completes the performance. दर्शक परफॉर्मेंस को पूरा करता है। जब तक दर्शक नहीं बैठेगा ये नाटक कंप्लीट हो ही नहीं सकता। जिस तरीके का थिएटर का अवधारणा मैं करता हूँ, जिस तरीके से रंगमंच को मैं देख रहा हूँ, आने वाले भविष्य में जिस तरीके से काम मैं करने के लिए सोच रहा हूँ, या अभी जो काम शुरू हो गया है, उस काम का कभी भी कंप्लीट नहीं होगा। वो शुरू जब उसमें एक, एक दर्शक आएगा नहीं और वो दर्शक पार्टिसिपेट नहीं करेगा। तो यहाँ पर दर्शक जब पार्टिसिपेट करता है, इन the beginning मेरे साथ प्रॉब्लम, कई बार प्रॉब्लम होता है कि दर्शक जो है वो दिमाग लगाना नहीं चाहता है, क्योंकि ये साधारण सी बात है। हम लोगों ने टेलीविजन देख देख कर इतना आदी हो चुके हैं, इतने आदी हो चुके हैं कि हम हमेशा सो जो दर्शक इतना आदी हो चुका है टेलीविजन देख के, उसको एक कंप्लीट फॉर्म चाहिए, कंप्लीट फॉर्म, वो बिल्कुल अपना दिमाग लगाना नहीं चाहता है।
बट यहाँ पर मैं दर्शक को ब्लेम नहीं करूँगा क्योंकि हमारा विजुअल कल्चर इस तरीके से बन गया है। हमारी हर चीज में आप एक मतलब कैलेंडर इमेज प्रेजेंट करने की कोशिश की गई है, कमर्शियलाइज किया गया। कैलेंडर इमेज को मैं यहाँ गलत सेंस में नहीं बोल आ, मतलब वो सेंस में नहीं बोल रहा हूँ, रवि वर्मा की पेंटिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, जो सारे कैलेंडर्स हमारे उन्हीं से प्रेरित है। कैलेंडर इमेज को मैं ये दे रहा हूँ कि कमर्शियलाइज, जिसमें आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस आप देखो हाथ जोड़ लो, बस माँ लक्ष्मी है, कोई नहीं देखता वो लक्ष्मी किस तरीके से बना है क्या है। तो या सरस्वती माँ बैठे हुए हैं हंस पर, कैलेंडर आप पूजा कर देते हैं, हाथ जोड़ देते हैं बस। मैं इस तरीके, मतलब आपको एक आस्था चाहिए, चाहे वो थिएटर में हो, चाहे फिल्म में हो, चाहे टेलीविजन में, आप देखिए बस खुश हो गए। मैं उस तरीके का नाटक तो खैर हम, मैं क्या, मेरे बहुत सारे मतलब आप लोग में से कोई भी इस तरीके का नाटक जो रंगकर्मी है वो पसंद नहीं करेगा, बट हाँ ये है कि दर्शक को ट्रेनिंग देना पड़ता है। सो, मेरी थिएटर का दूसरा स्टेप जो संप्रेषण, जो हमने जो बना तो दिया, पर वो जब वहां तक जाता है, वहां वो बाउंस बैक ना हो जाए, वो वापस बुमेरांग ना हो जाए कि वहां कुछ समझ में नहीं आया वापस आ जाएगा। आप आज की डेट्स में ये बात आप अच्छी तरह से जानते होंगे कि थिएटर के नाम पर किस तरीके से भ्रष्टाचार फैलाया जा रहा है। रंग कुछ भी करके अनाप शनाप करके विजुअल्स के नाम पर आप कहते हैं कि ये सिंबल है, ये मेटाफर है, ये वो है, ये फलाना है, ढिकाना है। आपको मतलब जो चीज समझ में ना आए वो आप विजुअल्स थिएटर करते हो। मैं इस मैं उस तरीके के थिएटर के बारे में बात नहीं करता, मेरा वो that is not my cup of tea, मैं उसके ऊपर बात नहीं करना चाहता हूं, मैं उस थिएटर को नहीं बोल रहा हूं, मैं उस तरीके का थिएटर कर रहा हूं जो आपका जो जो इंटरप्रिटेशन है, आप, आपकी जो कथ्य है, आप जो कहना चाहते हो दृश्य के माध्यम से, सिंबल्स के माध्यम से, ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज के माध्यम से, हर एक चीज के साथ मिलकर एक्टर जब दर्शक तक चीजों को ले जाता है तो दर्शक उसको बाउंस ना करे, वो रिसीव करे। वो रिसीव करने के लिए हमको तो एजुकेट करना ही पड़ेगा। How we will educate our audience, ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ऑडियंस तो ना मकान है तो मकान देखने का आदी हो चुका है, टीवी तो वही दिखाता है। अगर आप बुरा चरित्र है, अगर आप विलियन है तो ऑडियंस तो एक विलियन देखेगा, उसका आपके अंदर में वो गब्बर सिंह को ढूंढने की कोशिश करेगा, जबकि या वो तो मिलेगा नहीं उसको। फिर वो क्या होगा कि बोलेगा यार बेकार है। तब हम क्या करें, वो मकान मान फॉर एग्जाम्पल हम जो थिएटर जो स्पेस क्रिएट किया हूं एक्टर को लेकर, उस स्पेस में वो मकान नहीं है, मकान का एटमॉस्फेयर है, हो सकता है वो भी ना हो, कुछ और रूप में हो। जैसे रविंद्र हमेशा कहते हैं it should be an abstract target. कोई जरूरी नहीं है कि आप उसका इलस्ट्रेशन करो, ये तो बच्चे करते हैं, जैसे मकान है तो ऐसे ड्राइंग बना देंगे, इलस्ट्रेशन हो गया। इलस्ट्रेशन तो हम कर ही नहीं सकते, we are not illustrators, हम we are interpreters, we interpret that, we interpret in many ways उसका। और वो इंटरप्रिटेशन तो मैं अमूर्त बना रहा हूं, जैसे कि मैंने कहा मैं जगन्नाथ कल्चर का साथ जोड़ दिया, फ्रॉम वही source I I imbibe my my abstraction, not from western.
But from my own tradition thousands of years tradition से मैं हमारी यहाँ पर इतनी सारी पेंटिंग्स है, पुरानी दिनों को चले जाइए, हमारे यहाँ पैनल पेंटिंग्स है, मंदिरों की मूर्तियाँ हैं, कल्चर्स हैं, हमारी इतने ट्राइबल आर्ट्स हैं, अब इत, इतने सारे अब्स्ट्रक्शन है हमारी अपनी कंट्री में। <coughs> तो उसको मैं ढूंढ, जब मैं दर्शक तक लेके जाता हूँ दर्शक समझ नहीं पाएगा। बट यहाँ पर मैंने एक चीज किया, सोचा, यहाँ मुझे फ्रिट्स बेनोविट्स से एक बात याद आया जब हम ये काम कर रहे थे 2013 में, ये बातें फ्रिट्स से, फ्रिट्स की बातें मुझे याद आया और मैं उसको प्रैक्टिस करने की कोशिश की। प्रैक्टिस करने की कोशिश इन द सेंस, फ्रिट्स हमेशा कहता था कॉकेशियन चॉक सर्कल में एक शब्द होता था मोड़ा, मोड़ा, वो बुंदेली भाषा था, बुंदेलखंडी लैंग्वेज, बुंदेलखंडी में मोड़ा का मतलब बच्चा। बट जैसे audience from urban urban audience Delhi में हो रहा है या बॉम्बे में हो रहा है, वो मोड़ा क्या है समझ नहीं पाएंगे। तो फिर हमेशा वो यही कहते थे, डोंट वरी अबाउट दैट, एक हाथ में एक बच्चा है ना तुम्हारा, या बच्चे के बारे में बात हो कर रहे हो ऑडियंस समझ जाएगा, या फिर repetition of that word for more than two three times will definitely register in the mind. And वो सिंबल है, वो वर्ड सिंबल है, मोड़ा एक वर्ड का सिंबल है, इमेजिन कीजिए। तो वो सिंबल्स को वो फिगरेटिव इमेजेस में कन्वर्ट हो जाएगा। फिगरेटिव इमेज क्या है? चाइल्ड है। तो उसी तरीके से ये बातें जो मुझे याद है, मैंने कहा यार अद्भुत बात फ्रिट्स ने कहा था, अब मैं आई यूज दैट. तो वहां पर उस नाटक में कुछ एलिमेंट्स ऐसे आए जहां पर वो सच में मुझे भी समझ में नहीं आएगा एक बार में, but when we practice that, हम कर, जब करें तो वो मीनिंग अपने आप में कन्वे होता है। और वो मीनिंग कन्वे करने के लिए हमें वो रिपीटेशन ऑफ द मूवमेंट्स की जरूरत है, <coughs> रिपीटेशन ऑफ दैट जेस्चर की जरूरत पड़ता है। आप रिपीट करोगे दो बार, तीन बार, चार बार, तो ऑडियंस फिर उसको एक्सेप्ट कर लेता है। तो जिस तरीके, जैसे फॉर एग्जाम्पल तुम्हारे विंसेंट मेरा जो प्ले है वो मैं कह सकते हैं कि मेरी जो विजुअल थिएटर का एक एक सिग्नेचर प्ले है। तो उस नाटक में बहुत अब्स्ट्रैक्ट जेस्चर्स है, बहुत अब्स्ट्रैक्ट जेस्चर्स है, क्योंकि है तो पेंटर की लाइफ के ऊपर है, और वो हमने कोई रियलिस्टिक में विंसेंट को क्रिएट करने की बिल्कुल कोशिश ही नहीं किया। मैंने तो अपने एक्टर को कहा था don't follow Vincent Van Gogh, we don't know him. हम दस किताब पढ़ के या चार फिल्म देख के विंसेंट को नहीं कर पाएंगे। इवन हमने उसका कितने पेंटिंग्स देखे। बाद में मेरी किस्मत में था कि मैं यूएसए जाके विंसेंट वैन गॉग के बहुत सारे पेंटिंग्स फिजिकल अपनी चमड़े की आंखों में देखा। वो एक अद्भुत क्षण था, एक मतलब ऐसा लगा कि I am interacting with my own God, ईश्वर का दर्शन हो रहा था। बट वो बाद में हुआ। बट जब हम वैन गॉग बनाए थे, मैं मैं तो उनका पेंटिंग्स एक भी नहीं देखा था, मैं सिर्फ फोटोग्राफ्स और इमेजेस मेरे पास थे। तब हम उस आदमी को इतना नहीं जानते थे, तो I didn't didn't even try to create a replica of Vincent Van Gogh. मैंने शाहिदुर को मैंने कहा, मैंने जो मेरा एक्टर था रहमान, तो उसको कहा कि you create a अब इतने सारे पढ़े हो, उसके इतने वर्क देखे हो, उसका खुरदरापन देखा है, उसकी ब्लैकनेस देखा है, डार्कनेस देखा है, उसकी बोहेमियनशिप के बारे में तुम्हें बात मालूम है, वो इनडिसिप्लिन लाइफ के बारे में बात है, और वो बात में स्पिरिचुअल हो जाता है, वहाँ सब तुमने, तुम्हें मालूम है। You take it in your own life, अपने लाइफ से चीजों को निकालो and be it, make it as a as yourself. इसमें कोई विंसेंट वैन गॉग की विन फिजिकलाइजेशन की भी जरूरत नहीं है। तो वो अपने को क्रिएट करने की, वो उसके अंदर, वो अपने जीवन से, हमारे जीवन से, हमारे आसपास के लोगों को देखकर उसने विंसेंट वैन गॉग की कैरेक्टर को अडॉप्ट किया। तो बहुत सारे सवाल भी आए थे, विंसेंट ऐसे कॉस्ट्यूम नहीं पहनता है, मैं तो तुमने क्यों दिया, जीन्स दे दिया था मैंने उसको, जबकि विंसेंट वैन गॉग कभी जीन्स नहीं पहनता है। तो मैंने मैंने कहा कि मुझे एक वर्किंग कॉस्ट्यूम चाहिए था, एक्टर धूल में लोटपोट हो रहा है, उसका कॉस्ट्यूम फटे नहीं, इसलिए मुझे एक हैवी स्टॉप का कॉस्ट्यूम चाहिए था, क्योंकि जिस तरीके से जेस्चर्स, पोस्चर्स जो दिए थे, जो जो मैं बात कर रहा हूं, जो लाइंस का मैं यूज किया था फ्रॉम बिलो द ग्राउंड, यानी कि होराइजेंटल विथ द ग्राउंड से लेकर वर्टिकलिटी के हाइट तक मैंने उस एक्टर को ले गया था, और डायगोनल फ्रॉम, मतलब स्पेस में एक इंच स्पेस नहीं था जो एक्सप्लोर अनएक्सप्लोर्ड रहा हो उस नाटक में। तो इतनी सारी एक्सप्लोरेशंस के साथ जब बहुत सारी चीजें जब अमूर्त रूप में सामने आता है, दर्शक नहीं समझ पाएगा। वहां पर एक सीन आता है जहां पर वो एक बड़ा सा एक ब्लैक क्लॉथ, जिसका डायमेंशन मुझे याद आता है, उसका साइज होगा 40 फीट बाई 60 फीट, 40 फीट बाई 60 फीट का एक काला कपड़ा जो जो टंगी हुई थी ऊपर से कहीं, और उसका वेट अगर हम देखते हैं एक, एक पूरा ट्रंक कोई 60-70 किलो होगा, वो एक हुक में ऊपर से टंगी होती है और वो पूरा स्टेज पर बिछती है। तो एक उसमें ऐसा कर्व लाइन बनता है और उसके साथ वो एक कोल टेरिल या जो कहते हैं कि कोयले का खदान में जो जम जाता है कोयला रखते, तो उसका एक सिंबलिक रिप्रेजेंटेशन था। Otherwise it's an abstract thing. वो एक्टर आता है जब सीन है कि कोल माइंस में पानी घुस जाता है। अब देखिए कैसे ये विजुअल्स बनती है। कोल माइन में पानी घुस जाता है और उसके अंदर काम करने वाले जो श्रमिक लोग होते हैं वो मरने लगते हैं। 700 मीटर की गहराई में वो लोग काम कर रहे होते हैं, वो लिफ्ट काम नहीं करता और बहुत मुश्किल से कुछ लोग ऊपर आ पाते हैं, कुछ नहीं आ पाते हैं, उसके अंदर गुत्थम गुत्था होके एंड डेड बॉडी कम्स। तो मतलब ये एक दृश्य है, बहुत भयंकर दृश्य है। मैं पढ़ा था उत्पल दा से भी मेरी बहुत समय पहले, जब दिल्ली अमर दिल्ली करण जी तैयार कर रहे थे, उत्पल दा उसमें लाइटिंग कर रहे थे पुराना किला के लिए, उसमें मैं बाबा को असिस्ट करता था। मुझे वो याद आया। उत्पल दा से हम, नहीं सॉरी तापस दा, सॉरी सॉरी ताप, तापस सेन लाइटिंग करते थे। तापस दा से मेरी एक बार बात हुई थी कि कल्लोल नाटक ने, कल्लोल में अंगार, अंगार नाटक में कैसे लाइटिंग डिजाइन हुई थी।
तब उन्होंने कहा, वो वो उन्होंने वो एक्सपीरियंस को वर्णना करने की कोशिश की थी कि पानी कोल माइंस, चासनाला का कोल माइंस है, उसमें पानी फंसता है, पानी ऊपर ऊपर चढ़ता है, वो ऐसा लगता है वो वाटर रिफ्लर वगैरह यूज किए थे। उस जमाने के लिए तो अद्भुत था, उन्नीस सौ बयालीस तैयलीस की बात है, पैंतालीस की बात है शायद। तो वो अल-, अलग अनुभव था, ऐसा लगा कि रियल, रियल में स्टेज पर पानी चढ़ता जा रहा है, चढ़ता जा रहा है और लोग डूब रहे हैं उसके अंदर। वो गिमिक्स था, मैं वो बिल्कुल नहीं करना चाहता था, क्योंकि मैं गिमिक्स, गिमिक्स में तो विश्वास ही नहीं करता। पहली बात तो ये है, मैं कोई, मैं तभी ने कहा ना, मैं इलस्ट्रेशंस व इल्यूजन्स को बिल्कुल हटा दिया हूं। मुझे इल्यूजनिस्टिक थिएटर नहीं चाहिए, मुझे इलस्ट्रेटिव थिएटर बिल्कुल नहीं चाहिए, पसंद ही नहीं है। I don't, I hate this kind of work. जब सिनेमा एंड टेलीविजन इतना अच्छे तरह से दिखा सकता है तो हम उसका क्या, क्या कर लेंगे, हम उसका एक परसेंट भी नहीं दिखा पाएंगे। तब मैंने उस एक्टर को कहा, मैंने कहा you try to create an environment, आप एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करो जो अब्स्ट्रैक्ट हो, let it be completely abstract, let the audience couldn't, it's not necessary to understand, मतलब क्या हो रहा है वो, वो समझने की जरूरत नहीं है, बट वो जो एक उसको वो फ्यूरियसनेस, वो डरावनीपन अगर क्रिएट हो पा रहा है, that is more important for me. तो मैंने कहा कि how you will create. तो एक्टर बहुत क्रिएटिव है, he is a really gem of the actors, मैं कह रहा हूं बहुत क्रिएटिव एक्टर है। उसने, अ, मैं दो दिन लिया इस पूरी सीन को सोचने में, उसमें मेरे और भी, अ, अ, बहुत सारे फ्रेंड्स काम करते थे उस नाटक में, बहुत सारे स्टूडेंट्स थे, everybody they contribute to the scene. और क्या हुआ कि वहां पर एक नेट पड़ा था, just I see how things are being created, कैसे बनता है विजुअल्स। तभी मैंने कहा कि प्ले है, खेल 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 में चीजें ऐसे क्रिएट होता है। तो वहां पर एक, अ, बास्केटबॉल का नेट या फुट वॉलीबॉल का एक नेट पड़ा हुआ था जंक यार्ड में, तो बच्चों ने उसको उठा लिए और ऐसे ही इंप्रोवाइजेशन करते हुए उसके अंदर फंस गए, उसके अंदर फंसे और ऐसे लगा कि मतलब they want to come out, but जाल की वजह से बाहर निकल नहीं पा रहे। तो और वो सब जो है ना, अ, वो ब्लैक क्लॉथ के नीचे चले गए, इंप्रोवाइज सीन क्रिएट कर रहे हैं। और एक्टर जो है शाहिद, जो कि उनको निकालने की कोशिश कर रहा था, उसने क्या किया कि ब्लैक, ऐसे ही मैं भी out of curiosity, out of exploration, हम एक्सप्लोर कर रहे हैं मैटर को, तो वो उसने कपड़े को एक तरफ को यूं हिलाया, हिलाया तो वो ब्लैक में वेव्स क्रिएट हुआ। <coughs> ओ my God, it was a furious waves, क्योंकि कपड़े का वजन है और उसमें जो वेव्स क्रिएट हुआ ऐसे, और उसका बाद में तो खैर इसका ऊपर जब लाइटिंग डली गई, वो ऐसा लग रहा था it is a paintings, it's a painting of sea waves in abstract forms. तो ऐसे लगा कि मतलब चमक रहा है, मतलब लाइंस, लाइंस का इस तरीके से कटी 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 वेवी वेवी लाइंस, और नीचे कुछ लोग फंसे हुए जाल के अंदर में। That environment मैं मतलब मैं कह नहीं मतलब आप, मैं पूरा बोल नहीं पा रहा हूँ। जिन लोगों ने नाटक को देखे होंगे शायद ये अभूला स्मृति या अनफॉरगेटेबल मेमोरी बनकर अपनी माइंड में रजिस्टर कर जाएगा। जब अगर मैं उसको रियलिस्टिक ढंग से करता शायद ये रजिस्टर नहीं हो पाता उस तरीके से। ये एक एक्सपीरियंस मैं आपका साथ शेयर किया विजुअल थिएटर का, जो दर्शक की इमेजिनेशंस में वो नदी, समुद्र का पहाड़, वो तूफान, वो आंधी, वो बवंडर और जो भी हो वो क्रिएट किया होगा, वो वो because that is that was the magic of lines and colours. उसमें जो फॉर्म बनता है, that visual, that flexibility, visual का फ्लेक्सिबिलिटी, एक मोमेंट में ये है, दूसरे मोमेंट में वही विजुअल कुछ दूसरे बन जाता है। <coughs> तो ये जो फ्लेक्सिबिलिटी, जो इंडियन एडप्टेशन है हमारी, वो फ्लेक्सिबिलिटी is totally Indian. ये Europeans, American, they never believe on flexibility. उनके अंदर में फ्लेक्सिबल आइडियोलॉजी है नहीं, बहुत रिजिड है और वो फिक्स है। वो इस तरीके से थिएटर कर ही नहीं सकते। ये तरीका थिएटर ओरिएंटल का कोई बंदा करेगा जिसको रंगमंच, आधुनिक रंगमंच का समझ है, इसको आप कर सकते हैं, मैं कर सकता हूँ। यूरोप अमेरिका में हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि मेरी अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस से मैं बात बोल रहा हूँ। तो ये विजुअल थिएटर मेरा जो है ये अभी I am just in the process of making the things. मैं सिर्फ अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट कर रहा हूँ, इसके ऊपर सोच रहा हूँ, कुछ एक किताब लिखने की प्रयास किया हूँ, किताब ऑलरेडी लिख चुका हूँ, अभी पब्लिकेशन में है, दूसरा अभी चल रहा है। मैं एक इंडियन सिनोग्राफी का एक किताब अभी लिख रहा हूँ, वो मुझे तीन चार साल लगेंगे, क्योंकि देखिए जो चीजें मैं बोल रहा हूँ <clears throat> आपके सामने, <clears throat> आने वाले भविष्य में ये बात तभी, ये जब इसको एक्सप्लेन करूँगा तो तभी आप समझ पाएँगे, सिर्फ प्रोडक्शन देखने से नहीं होगा। For a theatre act, for a theatre student, वो अगर वो प्रोडक्शन देखेगा शायद समझ नहीं पाएगा, इसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, क्योंकि ये थ्योरी का एक हिस्सा, इसका अपना थ्योरी बन जाता है। तो इसलिए I want to theorise all these techniques, all these methods जो हमारी, तो मैं अभी काम चल रहा है थोड़ा, मैं इसीलिए कभी-कभी विक्षिप्त हो जाता हूँ क्योंकि माइंड कुछ कहीं कहीं अलग-अलग जगह पे बंटा हुआ है। तो ये है मेरी अपनी यात्रा, मेरी अभी तक की रंग, रंग यात्रा का एक पड़ाव। अगर कुछ सवाल है आ, आ, मैं आ, इसका ऊपर बात करना चाहूँगा। मैं थोड़ा सा क्वेश्चन कुछ लोगों ने पीछे मैं थोड़ा पढ़ता हूँ। I just let me go through the message was that that have come. Bhumi ji, Bhumi नमस्ते। Bhumi, visual poetry, what is amazing interpretation, good, thank you.
My good to listen to the stalwart of Indian theatres, thank you sir, प्रणाम, नमस्ते विजय सोनी जी, सूर्यमोहन जी नमस्कार, वो हो गया। You are audible, yes I am audible, absolutely. Theatre Rang roots theatre exile, absolutely, thank you, thank you Suryamohan ji को सुन रहा हूँ। Good evening sir, good evening, good evening everyone, नमस्ते। Amazing, please little more, please little more your vision of theatre. Natrang Jammu, आपका सवाल है little more about your vision. अभी मैंने शायद सारी बातें आपके सामने क्लियर किया कि मेरी अपनी विजन क्या है, कि विजन जो दृष्टि है मेरे, जो मैं जिस पर काम कर रहा हूँ, इसमें एक्टर, ऑब्जेक्ट्स, मटेरियल, स्पेस, ये सब मिलकर एक मतलब क्या कहते हैं कि एक एक संगम बनाते हैं। आप ये definitely my design space is actor based space. मतलब ये बहुत लोग कहते हैं कि डिज़ाइन जो है ये, या स्पेस जो डिज़ाइनर स्पेस डिज़ाइन करता है, डिज़ाइनर अगर कोई डायरेक्टर बन जाता है वो एक्टर को खा जाता है, क्योंकि वो उसका डिज़ाइन हावी हो जाता है। मैं इसमें बिल्कुल विश्वास नहीं करता हूँ। मेरा स्पेस एक्टर्स फ्रेंडली स्पेस है, क्योंकि स्पेस में कुछ नहीं, कुछ है ही नहीं, <laughs> स्पेस ओपन है, सिर्फ कुछ आना आता जाता रहता है, कुछ कुछ छोटे मोटे से प्रॉप्स, उससे काम चल जाता है, और प्रॉप इतना हैवी नहीं होता तो एक्टर को कोई खा जाने का कोई मतलब ही नहीं है। तो अच्छा, एक्टर अगर एक्सप्रेसिव ना हो <clears throat> शायद मेरे साथ काम नहीं कर पाएगा, या मैं वहाँ अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाऊंगा जिस तरीके से मैं जो मैं सोच रहा हूँ, जो चाह रहा हूँ। अगर एक्टर अगर कॉन्फिडेंट है, एक्टर अगर उस तरीके से फ्लेक्सिबल नहीं है, एक्टर के माइंड भी फ्लेक्सिबल होना चाहिए, फिजिकल फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, आवाज़ में वो फ्लेक्सिबिलिटी हो, होना बहुत ज़रूरी है, तभी वो एक्टर के साथ मैं कंफर्टेबली काम कर पाऊंगा। क्योंकि काम हम एक्सपेरिमेंट पे विश्वास करते हैं, मैं हमेशा प्रयोगधर्मी रहा हूँ। मैं आज कोई चीज़ मेरे लिए, जैसे मैं ये बात आपका आज आपका सामने बोल, बोल रहा हूँ, हो सकता है आने वाले दिनों में, आने वाले एक दो साल में चीज़ें बदल जाए, क्योंकि थिएटर में there is no ultimate truth, there is no absolute truth in theatre. Theatre truth varies from according to situations, time, space के हिसाब से हमारी ट्रूथ बदलता है, इसका समय बदलता है, टाइम बदल जाता है, सिचुएशंस बदलती है, हमारी सोशियो पॉलिटिकल इकोनॉमिकल कंडीशंस बदलती है, तो ट्रूथ बदल जाएगा। तो theatre truth always lives in the present. आज मैं जो बात कर रहा हूं, हो सकता है कल के कल को मैं अपनी बात को खंडन करूं, नहीं मैं ये इस तरह का काम नहीं करूंगा। अगर मुझे लगे एक दिन ऐसा है, no what I am doing is wrong, I should do something different, तो I will start something different, but experiment तो कंटिन्यू होगा, ये बात तो तय है।
मैं ढर्रे में काम करने वाला निर्देशक नहीं हूँ, तो मेरा बिल्कुल, मैं कभी कभी उल्टा प्रोसेस में जाता हूँ। तो एक्टर को मुश्किल तो होता है मेरे साथ काम करना, बहुत मुश्किल होता है, बहुत बहुत सारे एक्टर्स डरते हैं या आते नहीं है काम करने के लिए, मना करते हैं मेरे साथ। अब एक दो रिहर्सल शो के बाद वो कहते हैं सर हम आप कंटिन्यू नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आइडियोलॉजी मैच नहीं करता है, हम नहीं कर पाएंगे यार इस उम्र में, अब क्या कौन उछल कूद करता है। ऐसे भी लोग कहते हैं एक्टर्स कि थोड़ा बुजुर्ग वाला एक्टर हो तो मुश्किल हो जाता है। तो आ, क्योंकि एक्टर को हमेशा फ्लेक्सिबल रहना चाहिए, फ्लेक्सिबल, वो फ्लेक्सिबिलिटी मेरे थिएटर का है, वो मेरे स्पेस में भी है, मेरे ऑब्जेक्ट्स में भी है, मेरी प्रॉपर्टीज में भी है, मेरी एक्टर्स में भी है, मेरे लाइट्स में भी है, और मेरे दर्शक भी उतना ही फ्लेक्सिबल माइंड लेकर आते हैं, नहीं तो मेरा दर्शक भी नहीं बन पाएंगे। तो ये जो थिएटर का ऊपर मैं आज बात कर रहा हूँ, यही मेरी आज का ट्रुथ है। In the twenty first century, August twenty fifth August two thousand twenty का ये ट्रू है। हो सकता है ट्वेंटी वन में जब आपसे हमारी बात होगी शायद कुछ और हो सकता है। मैं बिल्कुल इसके लिए आप अभी से माफ़ी मांग रहा हूँ। तो ये तो इसके ऊपर हमने काफ़ी चर्चा किए हैं। उसके बाद सुमन जी, सुमन नमस्कार, very nice performance sir ji. Walter hi sir, hello Walter, how are you? Sangeeta ji नमस्कार, कभी मुलाकात नहीं हुआ है पर मैं आपका फ़ैन हूँ, आपकी किताब पढ़ा हूँ, आपका नाट्यशास्त्र के ऊपर तर्जमा बहुत पढ़ा सुना हूँ, देखा हूँ यूट्यूब में। आप मेरी एक प्रेरणा के स्रोत रहे हैं, तो नमस्कार आपको। राहुल रवि नमस्कार, नमस्कार जी। Peter well said, your every word is very important for us. Walter Peter, thanks to Natrang for this event. Walter से मुझे याद आया, वाल्टर अगर आप हो तो इस बात मैं अभी थोड़ी देर में बात करूंगा कि आपका साथ मेरी क्या संबंध है और टीआई कंपनी का क्या कंट्रीब्यूशन रहा है मेरी लाइफ में। तो ये एक अभी मैं थोड़ा सा देख लेता हूँ, मैं बात करूँगा। Importance design is not only for actors, for the audience to create their visual mind. Yes Subodh, you are right. जय जगन्नाथ, जय जगन्नाथ भाई, जय जगन्नाथ। सिंबल, ये symbol of all the symbols, Lord Jagannath is the symbol of all the symbols. जितनी सारी हमारी प्रतीक हैं, सबके प्रतीकों का प्रतीक है वो, वो प्राण बिंदु है हर एक, तो वो सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन है। तो वो आ, आपके काम में जो भी उस कल्ट को बिलोंग करता है उसके काम में निखार वो आता ही है, आएगा ही आएगा। तो <clears throat> वो हालांकि डायरेक्ट रूप में नहीं आएगा पर अब होगा ही होगा। Very nice, well defined, thank you Kiran ji, very well said and explain, thank you Kiran ji. Juhi, yes, interpretation is what we always believe in theatre. Walter, very well said sir, receiving the right communication to audience, very important concept of mind design. Okay, anyway, Subodh, thank you. Ajay ji, कुछ अजय, ओके। सूर्यमोहन जी, अच्छी तरह याद है दृश्य और उसका प्रभाव। Subodh, thank you for highlighting and flexible imagination of the audience, thank you.
Subodh can title visual theatre through invisible visual. Wow, क्या Subodh, you have given a wonderful name. Visuals through invisible, uh, visual theatre through invisible visuals. Yes, invisible everything. वो दृश्य है, वो दृश्य कभी कभी वो तो बिजली के बिजली की तरह कभी कभी दिखाई पड़ता है, बस वो मोमेंट को कैप्चर कर लो, बस फिर वो धुन लग जाता है, फिर वो धुन छूटता नहीं है। सर thank you sir, नमस्ते। गौरांग राउत, नमस्ते Gaurang, how are you, nice talk नाटक, thank you. Sangeeta ji, I respect your work so much, thank you Sangeeta Sangeeta Gundecha ji, thank you for your journey. Okay, so now let me wind up it, जबकि डेढ़ घंटा हो गया है, पाँच दस मिनट और बात करके हम इसको वाइंड अप करेंगे। सेंस ऑफ विजुअल्स जो है वो उसकी उत्पत्ति के बारे में मैं थोड़ा बात करना चाहूँगा, क्योंकि वो it didn't come in overnight, वो कहीं आपका रूट से जुड़ा हुआ है। तो ये जो दृश्य को की बात मैंने इतना यहाँ तक किया, वो मेरी परवरिश के साथ जुड़ा है, मेरी कल्चर का साथ, मेरी उड़ीसा का कल्चर, मतलब जहाँ मतलब हम हम फिगरेटिव लैंग्वेज में हर चीज़ बात करते हैं। जहाँ हमारी उड़िया में कहते हैं ढक ढमाड़ी, या हिंदी में हम कहते हैं मुहावरा। हम मुहावरा में बात करते हैं, मुहावरा जैसे आप देखिए कितना कहता है ईद का चांद हो क्या, हाँ हमारे उड़िया में कहा कहावत है सकाल कुणिया ना कौन कुणिया ठाई, मतलब बहुत सारे there are so many you can't understand this. So ये जो हम फिगरेटिव लैंग्वेज में हमारी है, सबके अंदर में है, होता है, बट ये कभी हमारी थोड़ी सी उड़ीसा में ज़्यादा है। हम लोग इस तरीके से मुहावरा क्यों मार दे, क्या, क्या बात है, बड़े आ, मतलब ये बन के घूम रहे हो, हमारे पुरिया पुरी के लैंग्वेज है, पुरी के जगन्नाथ के कल्चर के भाषा, वो मार्जे मार्जे मीन्स वो अरे भाई वो भांग खा के तो, तो बिल्कुल समुद्र में जाके नहाएंगे और उसके बाद आके जो बातें करते हैं वो बात वो बात नहीं होती है, वो सिर्फ दृश्य होता है। तो ये कहीं हम अच्छा, इसके अलावा हमारी नेचुरल कैलेमिटीज, हम हम लोग बहुत स्टेट जो है बहुत डिप्राइव्ड स्टेट है कुछ मामले में, कुछ मामले में धर्म के मामले में, स्पिरिचुअलिटी के मामले में बहुत हाइट पे है स्टेट, बट बाकी चीज़ों के मामले में बहुत हम हम लोग थोड़ा पीछे चले गए because of natural calamities. Natural calamities में बाढ़ सबसे बड़ी जो समस्या हमारी अब कम हो गया है, बट मैं जिस मतलब जिस वक्त मेरी संस्कार बन रहा था, जिस वक्त मैं, मैं मेरी ज्ञान की ज्ञानोदय हो रहा था, उस समय नदी, बाढ़, पानी, ये तो मेरी मतलब जीवन के अंग अंग है। नदी में नहाना, मछली पकड़ना, बाढ़ में कूदना मतलब छोटी नाव केले के तने को <clears throat> का जोड़कर उसमें भेड़ा बना के उसमें दूर निकल जाना, पानी में कूद कूद जाना, फिर उसके बाद रंग बिरंगी तितलियाँ पकड़ना, ये जितनी सारी चीज़ें होती है ये। और इसके अलावा हमारे फेस्टिवल्स, इतने फेस्टिवल्स हैं। Odisha is state of festivals, उसमें every day every day there is a festival, आज भी कोई फेस्टिवल है। तो ये अब घर में ये सब प्रैक्टिस होता है। कार्तिक पूर्णिमा आता है तो एक पूरा महीना भर का फेस्टिवल से। अब हमारी जो चबूतरा होती है, चबूतरा के सामने मतलब वो रंग रंगोली टाइप के मतलब रंग जो है ना नेचुरल कलर्स होते, मतलब पिगमेंट कलर्स पत्तों से, फूलों से, <clears throat> इवन <clears throat> औरतें जो कलरफुल चूड़ियां पहनते हैं ग्लास के, उसको कूट के उसमें कलर्स मिला के वो बनाते हैं। उसको हम ओडिया भाषा में मुरुजा कहते हैं, मुरुजा। उसमें डिफरेंट कलर, मतलब पद्म कमल का फूल बनाना, जगन्नाथ की <clears throat> मूर्तियां बनाना, मोर बनाना, गोपाल कृष्ण बांसुरी पकड़ के वो, जैसे भी हो, हर एक औरत गांव में करता है, हर एक लड़कियां, खास करके औरतें लड़कियां ये तो करेंगे ही करेंगे, खराब बुरा वो बात नहीं है। तो एवरी घर के सामने जो तुलसी का चौरा होती है उसके सामने ये महीना भर का ये पूरा फेस्टिवल, अभी अभी दुर्गा पूजा है, दुर्गा पूजा का अपना अलग शुरू हो जाएगा, गणेश चतुर्थी चलता ही रहेगा, भालुकुणी ओसा हमारा चलता है उड़ीसा में, मतलब एवरी संडे अनमैरिड लड़कियां <clears throat> छः छः वीक पूरा <clears throat> देवी का पूजा करते हैं, उनका नाम है भालू खुदरुकुणी। वो पूरा फेस्टिवल, उसके गाने हैं, धुने हैं, जो भी। अच्छा, ये रज संक्रांति फेस्टिवल, ये सारे इसके बीच में जिंदगी मैंने पला बढ़ा। और इसके बाद हमारा दो तीन जो स्कल्पचर है, जो बड़े बड़े टेम्पल है, कोणार्क है, पुरी है, लिंगराज है, वो इतना बड़ा है, वो आप चाहे तो उसको अनदेखा नहीं कर सकते। तो उसकी जो वर्क है, उसकी जो स्कल्पचर्स है, जो मूर्तिकला है, वो आपको ऊपर कहीं सवार होता है, आप अनजाने में अनचाहे भी आपके ऊपर वो है भी हावी रहता है। तो ऐसे स्थिति में स्कूल ऑफ ड्रामा में राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय हमें थोड़ा सा मदद किया अपने को उखार निखारने के लिए। तो शर्मा जी, मेरे professor H V Sharma sir की वजह से <clears throat> मैं आज थिएटर में मतलब डिज़ाइन में आने की कोशिश किया। फिर रविंदा मिले, तो ऐसे लोगों जब फिर कारंत जी अल्टीमेटली, तो भारत भवन में छः सात साल का छः साल का जो अनुभूति रहा वो अद्भुत। मतलब मैं तो कहता हूँ कि मेरे जीवन का सबसे गोल्डन मोमेंट जो है वो है रंगमंडल का। जबकि उस वक्त बहुत सैलरी ज़्यादा नहीं था, हज़ार आठ नौ सौ हज़ार रुपये सैलरी मिलता था और काम बहुत होते थे।
तो फिर भी इतना काम जो सीखा वो वहीं से सीखा। मैं राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय में ऐसे ज़्यादा कुछ नहीं सीखा था, सिर्फ़ एक समझने की थोड़ी सी बुद्धि आई थी। तो कारंजी के बाद वहाँ मैं देखिए, उसके बाद जो मेरी दिल्ली आना और टीआई कंपनी, मेरा सबसे ज़्यादा एक अनदर इंपॉर्टेंट जो पड़ाव है वो है थिएटर एंड एजुकेशन कंपनी। अगर मैं वहाँ नहीं गया होता, शायद मैं बॉम्बे चला गया था और कहीं और चला गया होता, पता नहीं, मैं गाँव चला गया होता, क्योंकि भारत भवन में बहुत डिस्टिट्यूट हालत, मतलब बहुत आ, मतलब क्या कहें, मेंटली डिस्टर्ब्ड हालत में, मेरी अपनी पर्सनल प्रॉब्लम की वजह से मैंने छोड़ा था। और उसके बाद मैं रंग थिएटर छोड़ने के लिए भी सोच रहा था कि अब नहीं करूँगा, क्योंकि बहुत कुछ ऐसे कुछ घटनाएँ जीवन में होती है, हर एक आदमी के लाइफ में आता है। तो उस समय कारंजी भी नहीं थे, कारंजी के साथ कुछ प्रॉब्लम हुआ था, आप सबको मालूम होगा, भारत भवन का कांड हुआ जो भी, तो कारंज चले गए थे हम कर्नाटक। फिर वहाँ अब मैं भारत भवन में अकेला, अणहिंदी भाषा, तो कुछ लगा कि चले जाऊंगा। तो तब हम एकदम से ब्लाइंड आंख बंद करके आज सोचा और कल मैंने छोड़ दिया। छोड़ के मेरे पास कोई कुछ जाने का नहीं था। मैं, आप विश्वास करो, जिस दिन मैं भारत भवन के जॉब छोड़ा, उसी दिन मुझे, मतलब छोड़ने के बाद दो घंटे के बाद मुझे एक टेलीग्राम मिला। वो टेलीग्राम बैरी जॉन का था। बैरी सर, मेरे अनदर टीचर बैरी जॉन, जिनको अभी महिंद्रा एंड महिंद्रा का लाइफ अचीवमेंट अवार्ड मिला, तो he is a great teacher, he is a great, simply great teacher. Barry sir ने एक इन, वो जो टेलीग्राम मिला उसमें लिखा था कि if you are interested you can come and join in TI company, we are inviting you as an expert for theatre and education company. तो मैं अब नौकरी छोड़ दिया था, तो इमीडिएटली रात को मैंने ट्रेन में बैठ के दिल्ली आ गया और नेक्स्ट डे मैंने टीआई में ज्वाइन कर लिया। तो देखिए, एक दिन का एक दिन का सिर्फ गैप पड़ा था भारत भवन छोड़ना और टीआई कंपनी में ज्वाइन करना। तो टीआई में जब ज्वाइन किया तब यहाँ मेरा एक दूसरा पहलू, जो वहाँ भारत भवन में जमीन तैयार हो रही थी पर वो दिखाई नहीं दे रहा था, वो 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 एक्सप्रेशंस यहाँ पर निकलने, बैरी ने, बैरी की वजह से शायद निकलने की कोशिश की, क्योंकि छोटे बच्चों के साथ काम करने का मौका मिला, जिसमें पीटर, मनीष, अपना क्या नाम है, बहुत सारे, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, बहुत सारे बच्चे अभी तो बड़े हो गए, मैं संज्ञा संज्ञा उपाध्याय, ये और ग्रुसा ग्रुसा कपूर, ये सब बच्चे तब छोटे छोटे बच्चे थे, क्लास सिक्स सेवेंथ एट्थ में पढ़ते थे, तो टीआई कंपनी में आए। तो इन बच्चों के साथ काम करने का जो मौका मिला वो मेरे लिए एक वरदान हो गया। बच्चे इतने क्रिएटिव होते हैं, इतने क्रिएटिव होते हैं, तो अगर पीटर यहाँ पर हो या मनीष अगर होगा या कभी सुनेंगे तो ये बात वो आज याद करेंगे। तो इन बच्चों के साथ हमारी जो रिश्ता था, और मैं भूल गया कि मैं मैं उनका टीचर हूँ। तो खेल खेल में बनाना शुरू किया हम लोगों ने।
मास्क बनाना, प्रॉपर्टी बनाना, नाटक किया हमने एनिमल फार्म, उसके लिए 40-50 मास्क की ज़रूरत थी। वहाँ मैंने फाइबर ग्लास की टेक्निक सीखा। उसी नाटक की वजह से आ, मैंने फाइबर ग्लास सीखा थे प्रोफेसर देव महापात्र की से। और थर्मोकोल कार्विंग, प्लास्टर पेरिस में काम करना, paper mache, sponge rubber, latex, ये बैलून मास्क, तरह तरह की, अब मैं इसका डिटेल में जाना नहीं चाहूँगा। तो वो जो एक्सप्रेशंस जो दबी हुई थी, जो मैं इम्बाइब किया था अपनी गाँव से, बचपन से, और यहाँ निकालने की, एक्सप्रेस करने का मौका मिल गया। तो TI company actually is a period of self discovery. यहाँ पर हमने डिस्कवर किया अपने आप, अपने को इन बच्चों के साथ मिलकर जो आज बहुत बड़े बन चुके हैं, का, काफी कुछ नामी, जैसे पीटर आजकल बहुत अच्छा काम कर रहा है, मनीष बहुत अच्छा काम कर रहा है, संज्ञा कॉलेज में प्रोफेसर है, पढ़ाती है दिल्ली यूनिवर्सिटी में, किसी कॉलेज में। तो इतने बड़े बड़े लोग, <clears throat> इनको अब कहने के लिए शर्म आता है कि मैं आपका टीचर रहा हूँ अभी भी हमें, क्योंकि अब इतने बड़े बच्चों को क्या बोले, बट इन लोगों से, इन बच्चों से हमने बहुत सीखा। फ्लेक्सिबिलिटी क्या होती है, जो जो मैं बात बार बार कहता हूँ, फ्लेक्सिबिलिटी, ये फ्लेक्सिबिलिटी बच्चों से सीखा हमने। अभी कोई चीज है, अभी दूसरी पल में टूट जाएगा, और बच्चे एक जगह पे स्थिर नहीं होते हैं। वो अस्थिरता, ये इंपल्सनेस जो बच्चों का होता है, उससे बहुत कुछ क्रिएट हो जाता है। ये मास्क बनाना, प्रॉपर्टी बनाना, ये इसकी एक्सप्रेशंस, ये हमने टीआई कंपनी में सीखा। हालाँकि इसके पहले मैं थोड़ा बहुत मास्क बनाता था, but that period I learn it, I learn through practice. तो फिर बाद में टीआई में से जब हम गए तो लोग का बीच में एक हो गया था कि सत्या तो मास्क बनाता है, प्रॉपर्टी बनाता है, तो चलो इसको कुछ मास्क प्रॉपर्टी का काम दे दो। तो धीरे धीरे मेरा रोजगार का साधन बना फ्रीलांसिंग का, तो इससे हम थोड़ा पैसा भी कमाए। और हालाँकि मैं ये कह रहा हूँ कि इसका इतना इज्जत नहीं था उस समय, 90 की बात कर रहा हूँ, 1991, 92, इस समय मास्क प्रॉपर्टी क्राफ्ट्समैन बनाते थे, क्राफ्ट्समैन बोलते थे। तो सत्या एक क्राफ्ट्समैन है, तो मुझे कोई बुरा नहीं लगता था वो बात। पर हाँ, ये अंदर में एक था कि why I am not, I I must express myself as an artist. I am not a craftsman only, I am a craftsman, but I am not only a craftsman, I am a visionary. वो विजन जो है मैं जरूर एक ना एक दिन I will express. सो <clears throat> यहाँ पर कई ऐसी ए, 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 मतलब लाइफ में आए पड़ाव आए, अब एक्सपेरिमेंट करने के लिए। मोहन जी का एक नाटक याद आता है, एतस एक्वस, एक्वस पीटर साफर का प्ले है, जिसमें मुझे सात घोड़े बनाने के लिए सर ने बुलाया। तो तब तक मैं फाइबर ग्लास में काम करता था, पेपर मैशी में काम करता था। अब मोहन जी ने मुझे कहा मटेरियल is your choice. हालाँकि एक डिजाइनर के लिए मटेरियल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। You have to know the the possibility, the limitation of the materials. Material का ज्ञान अगर आपका है तो you can do wonders. तो एक साथ कई मटेरियल्स का आप जोड़ भी सकते हो।
तब वहाँ पर हमने एक नया, हमने सर को बोला नहीं सर मैं ये सब जो कर रहा हूँ मैं अब नहीं करूँगा, I want to create something expressionistic, क्योंकि ये इज्म के बारे में मुझे नॉलेज होने लगा था, <clears throat> realism, expressionism, impressionism, cubism, fauvism, ये जितनी सारी बातें आज हम करते हैं, सररियलिज्म, थोड़ा बहुत बैरी से, बैरी सर से, because of Barry John Barry जो क्योंकि वेस्टर्न आइडियोलॉजी से आए थे, तो उनसे मैंने ये चीज़ें थोड़ी अडॉप्ट करने की कोशिश की थी। तो सर ने कहा कि how you do it, कैसे करोगे? मैंने कहा मैं स्ट्रक्चरल बनाना चाहता हूँ, स्ट्रक्चरल मास्क बनाऊंगा, देखते हैं कि इसके पहले मैं कभी ट्राई नहीं किया था। सो, इतना बड़ा रिस्क लेना अभी कोई डायरेक्टर शायद नहीं चाहेगा, बट मोहन जी ने मुझे कहा okay it's up to you, you decide. तो स्ट्रक्चरल मास्क यानी कि मेरे दिमाग में, हेलो नीरज, हेलो, हेलो, मैं वाइंड अप कर रहा हूं, दो मिनट में वाइंड अप कर रहा हूं। सो, uh, तब हमने केन मास्क वहां बनाने की, की प्रयास किया। केन में, केन का मास्क बनाए जिसमें एक्टर का फेस विजिबल हो, एक्टर विजिबल हो और उसका एक्सप्रेशंस विजिबल हो, प्लस मास्क का एक्सप्रेशंस भी विजिबल। तो इस तरीके से काम करते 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 इस पड़ाव तक पहुंचने में काफी समय, काफी साधना और काफी समस्या के बीच में जीवन गुजरा है। तो इसी के साथ मैं अपना वक्तव्य समाप्त कर रहा हूँ। समय हो गया है, वहाँ से भी फोन आ गया कि इसको वाइंड अप कर दिया जाए। तो thank you, thank you Natara, Natarang for your giving me this platform to talk about my, my work, my life and my vision about theatre. Thank you so much. Thank you my dear audience. नमस्ते।